Hi friends, welcome back to Study Classes. तो उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया हैं और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत बढ़िया तरीके से चल रही है। तो आज my dear friends आपके साथ जुड़ा हूं Income Tax और कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग का जो यूनिट है हमारा, काफी सारे मेरे फ्रेंड्स को बहुत मुश्किल लगता है, डरते हैं इस यूनिट से। इस यूनिट का पूरा रिवीजन my dear friends आज हम करने वाले हैं। देखिए, मन तो बहुत था कि आपके साथ लाइव जुड़ के ये session लूं, बट पिछले कुछ दिनों से कुछ टेक्निकल इश्यूज चल रहे हैं इंटरनेट के अंदर और मैं नहीं चाहता कि बीच में कोई इशू आ जाए और हमारा कनेक्शन टूट जाए और हम session को पूरा ना कर पाए। तो इसीलिए एक दिन पहले ही यानी कि 5 सितंबर 2020 को मैं ये session रिकॉर्ड कर रहा हूं। आज टीचर्स डे है, आपकी बहुत सारी विशेज आई और उन्होंने हमें मोटिवेट किया कि आपके लिए एक ऐसा सा रिवीजन लेक्चर लेकर आए। देखिए, रात के साढ़े नौ बज चुके हैं और मैं इस समय ये session रिकॉर्ड कर रहा हूं। मुझे लगभग बारह एक बज जाएंगे ये session खत्म करते करते, वीडियो एडिटिंग करते करते। बट my dear friends, आप ही का प्यार है जो हमें मोटिवेट कर रहा है कि हमें आपके लिए ऐसे सेशंस बनाने हैं और आपकी तैयारी को आसान बनाना है। आपकी तैयारी के साथ साथ हम भी पूरी मेहनत कर रहे हैं, पूरी जी जान लगा रहे हैं ताकि आप अपने गोल को अचीव कर सकें। चलिए, तो बात करें अगर Income Tax की, तो my dear friends कुछ खास मुश्किल नहीं है Income Tax में, हम खामखा इसे मुश्किल बना देते हैं। तो आइए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास है Income Tax का सिलेबस। तो हमारे पास जो Income Tax का यूनिट है उसका सिलेबस आपके सामने है। आप देख सकते हैं कि क्या-क्या चीजें कवर्ड है सिलेबस में। कुछ बेसिक कंसेप्ट्स हमें पता होना चाहिए, रेजिडेंशियल स्टेटस के बारे में पता होना चाहिए, कुछ इनकम्स ऐसी हैं जिन पे टैक्स नहीं लगता, एग्जम्प्टेड है, वो पता होनी चाहिए। एग्रीकल्चर इनकम भी एग्जम्प्टेड है, उसके बारे में पता होना चाहिए। Computation of taxable income under various heads, हमारे पास 5 हेड्स हैं इनकम के और उन हेड्स के बारे में भी पता होना चाहिए। और साथ ही साथ हमें कुछ डिडक्शंस मिलती हैं हमें ग्रॉस टोटल इनकम से, उनके बारे में पता होना चाहिए। क्लबिंग ऑफ इनकम के प्रोविजन भी हमें पता होने चाहिए। और साथ ही साथ इंटरनेशनल टैक्सेशन का भी कुछ पोर्शन है जिसमें डबल टैक्सेशन और ट्रांसफर प्राइसिंग का जो कंसेप्ट है वो हमें पढ़ना है। और कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग का भी एक सेक्शन है जो मेरे ख्याल से इतना ज्यादा रेलेवेंट नहीं है, इसमें से कुछ खास सवाल नहीं आते, बट हमारे पास tax planning, tax avoidance, tax evasion, ये कुछ टर्म्स हैं, इनके ऊपर सवाल हमें देखने को मिल सकते हैं। और इसके साथ साथ deduction and collection of tax at source यानी कि टीडीएस के जो प्रोविजन है, और साथ ही साथ एडवांस पेमेंट ऑफ टैक्स इसके प्रोविजंस, और e filing of income tax returns इसके प्रोविजंस भी हमें कवर अप करने हैं। तो जैसा कि आपको पहले बता रहा था कि कुछ खास मुश्किल नहीं है Income Tax के अंदर, हम खामखा इसे मुश्किल समझते हैं।
आप इसे सरकार के नजरिए से पढ़िए। सरकार जो है उसे टैक्स की आवश्यकता है क्योंकि उसे बहुत सारे काम करने हैं पूरे देश के लिए, उसको पैसे चाहिए और इसीलिए वो टैक्स लगा रही है। और उसे ऐसे तरीके से टैक्स लगाना है कि कोई कुछ होशियारी करके इस टैक्स के एम्बिट से बाहर ना निकल जाए। और साथ साथ उसे लोगों को मोटिवेट भी करना है कि वो कुछ इन्वेस्टमेंट्स भी करें। और इसीलिए ऐसे भी कुछ प्रोविजंस बनाए गए हैं जिसमें अगर लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे आप पीपीएफ में पैसे डालते हैं, तो आपको माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे टैक्स कंसेशंस दिए जाते हैं। आप सरकार के नजरिए से सोचिए और माय डियर फ्रेंड्स पूरा Income Tax आपको आसान लगेगा। तो अगर बात करें बेसिक कंसेप्ट्स की, देखिए अगर बेसिकली हम शुरुआत करें Income Tax की तो शुरुआत होती है हमारे भारत के संविधान से। कोई भी कानून है हमारे देश में, उसकी शुरुआत कहीं ना कहीं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से ही हो रही है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में माय डियर फ्रेंड्स तीन लिस्ट का जिक्र किया गया है, यूनियन, स्टेट और कॉन्करेंट। यूनियन लिस्ट में जो मुद्दे हैं उन पे कानून बनाने का हक हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्रीय सरकार को है, और जो स्टेट लिस्ट में है उन पे स्टेट गवर्नमेंट बनाएँगी कानून, और जो कॉन्करेंट में है उन पे दोनों बनाएँगी। यूनियन लिस्ट की अगर एंट्री 82 की बात करें हम, तो वहाँ पे पार्लियामेंट को पावर दी गई है कि वो इनकम पे टैक्स लगा सकती है, और इन्हीं पावर्स को यूज करते हुए हमारी पार्लियामेंट ने Income Tax एक्ट 1961 जो था वो पास किया था, जो कि 1 अप्रैल 1962 से इन फोर्स आ गया। हमारा जो Income Tax है वो एक डायरेक्ट टैक्स है। देखिए टैक्सेस दो प्रकार के होते हैं, एक है डायरेक्ट, एक है इनडायरेक्ट। डायरेक्ट टैक्स वो है कि जिसके ऊपर टैक्स लगाया गया उसे ही टैक्स देना पड़ेगा। जैसे Income Tax के अंदर अगर आपने इनकम कमाई, आप पे टैक्स लगा, आपको ही देना है। दूसरी तरफ होते हैं कुछ इनडायरेक्ट टैक्स, जैसे जीएसटी। जीएसटी लगा तो हमारे दुकानदार के ऊपर, पर दुकानदार ने बिल पे लगाकर हमसे ही उसे चार्ज कर लिया, तो इनडायरेक्टली हम पे बर्डन ट्रांसफर कर दिया गया। तो ये होते हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो Income Tax की अगर बात करें तो Income Tax एक्ट तो 1961 में आ गया था, बट हर साल इसमें कुछ फेरबदल आते रहते हैं। हमारा जो बजट आता है उसके अंदर काफी सारे चेंजेस अनाउंस किए जाते हैं और उसी के अंदर हमारे टैक्स रेट्स भी स्पेसिफाई किए जाते हैं। तो वही चीज बताई गई कि हर साल हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो हमारी बजट में फाइनेंस बिल इशू करते हैं और उसी बिल के पहले शेड्यूल में, देखिए जो बिल है ये पास होके एक्ट बनता है और इसी के पहले शेड्यूल में हमारे जो रेट्स ऑफ टैक्सेस हैं वो बताए जाते हैं।
चलिए तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की। तो पहली डेफिनेशन हमारे पास है पर्सन की और साथ में इसका सेक्शन और सबसेक्शन भी आपको गिवन है। अगर आप याद कर सकते हैं तो आप definitely my dear friends in sections और सबसेक्शंस को भी याद कर लेना। आज के लेक्चर में कोई बहुत ज्यादा सेक्शंस नहीं होने वाले हैं, लिमिटेड होने वाले हैं। आप इन्हें नोट कर लीजिए कहीं और इन्हें याद करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कई बार मैच द फॉलोइंग सेक्शंस पे पूछ लिया जाता है। देखिए, हमारा जो Income Tax है वो लोगों पे लगेगा, पर्सन्स पे लगेगा। तो कौन-कौन से लोग यहाँ पे कवर होंगे? एक तरीके से सभी लोगों को कवर कर लिया। इंडिविजुअल आप और मैं कवर हो जाएँगे। HUF Hindu undivided family, company हमारी डोमेस्टिक कंपनी, फॉरेन कंपनी सभी कवर्ड हैं। हमारी पार्टनरशिप फर्म्स कवर्ड हैं। अगर फर्म के अलावा भी लोगों का कोई संगठन है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है या फिर बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है, वो भी कवर्ड है। हमारी जो लोकल अथॉरिटीज हैं, म्यूनिसिपैलिटीज वगैरह, वो भी कवर्ड हैं। और इसके अलावा भी कोई पर्सन आर्टिफिशियली क्रिएटेड है तो उसे भी यहाँ पे कवर अप कर दिया गया है। तो एक बहुत ही वाइड डेफिनेशन दे दी यहाँ पे पर्सन की। अगर बात करें असेसी की, असेसी देखिए हमारे पर्सन ही होने वाले हैं और जिस पर्सन ने Income Tax कानून के अंदर कोई टैक्स देना है या फिर उसके अगेंस्ट कोई कार्रवाई, कोई प्रोसीडिंग शुरू कर दी गई है या फिर उसने Income Tax कानून के अंदर कोई डिफॉल्ट किए हैं, तो वो हमारे असेसी यहाँ पे बन जाते हैं। एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है Previous ईयर का और साथ ही साथ असेसमेंट ईयर का। देखिए, जो हमारी इनकम कमाई जाती है वो Previous ईयर में कमाई जाती है और उस पे जो टैक्स है वो असेसमेंट ईयर में दिया जाता है। जैसे my dear friends, अगर मैं बात करूँ फाइनेंशियल ईयर 2019-20 की, ये फाइनेंशियल ईयर हमारा 1 अप्रैल 2019 से शुरू हुआ और 31 मार्च 2020 तक चला। अब इस साल में आपने कुछ काम किया, आपने कुछ इनकम कमाई और आप जो है इस पे टैक्स देंगे। तो ये जो साल है हम इसे Previous ईयर बोलेंगे और अगले साल जब आप अपना टैक्स फाइल करेंगे हम उस साल को असेसमेंट ईयर बोलते हैं। तो Previous ईयर पिछला साल है और असेसमेंट ईयर उससे अगला साल है। और साथ ही यहाँ पे क्लेरिफाई किया गया एग्जम्पशन आपकी डिडक्शन से अलग है। अगर कोई इनकम एग्जम्प्ट है उसे इनकम में नहीं जोड़ते, अगर कोई डिडक्शन है तो पहले इनकम में जोड़ते हैं और फिर उसे बाद में डिडक्ट करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस थी। तो जैसा कि my dear friends आपको बता रहा था कि एक होता है Previous ईयर और उससे अगला साल होता है असेसमेंट ईयर। बट कुछ केसेस में हमारी सरकार ने Previous ईयर और असेसमेंट ईयर को एक ही कर दिया। कौन से केसेस हैं?
Income of non resident from shipping, हमारे कोई नॉन रेजिडेंट है, उनकी कोई शिपिंग इनकम है, उसे यहाँ पे Previous year में ही टैक्स कर दिया जाएगा। अब देखिए नॉन रेजिडेंट हैं, बाहर से आए हैं और यहाँ पे शिप लेकर आए हैं और शिप लेके चले जाएंगे, हमारा टैक्स ऑफिसर कहाँ उन्हें पकड़ता रहेगा? तो कहा कि जिस साल आए हो उसी साल अपनी रिटर्न भरो और टैक्स जमा करवाओ। और उनके लिए हमने एक अलग से प्रिजम्पटिव रेट भी दिया कि अब साढ़े सात परसेंट जो है, जो भी आपने भाड़ा चार्ज किया उसका टैक्स आप दे दो। इसके बाद अगर कोई पर्सन इंडिया परमानेंटली छोड़ के जा रहा है या फिर बहुत लंबे समय के लिए जा रहा है, तो ऐसे पर्सन को भी कहां पकड़ेगी सरकार, इसीलिए उससे भी तभी टैक्स वसूल लिया जाएगा, Previous year ही असेसमेंट ईयर बन जाएगा। इसके अलावा कोई एसोसिएशन है लोगों की और वो बहुत ही छोटी ड्यूरेशन के लिए, बहुत ही कम ड्यूरेशन के लिए बनाई गई है, जब तक असेसमेंट ईयर आएगा तब तक बहुत देर हो जाएगी, तो उसलिए उसके लिए भी Previous year को ही असेसमेंट ईयर बना दिया गया। अगर कोई पर्सन है जो कि अपने एसेट्स को छोड़ने की कोशिश कर रहा है, अपने एसेट्स को एलियनेट करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अगर वो एसेट उसके पास रही तो उस पर उसे टैक्स देना पड़ सकता है, तो सरकार तेज है, सरकार ने कहा कि अगर आप ऐसी कोशिश कर रहे हो तो आपको पहले ही टैक्स देना पड़ेगा। Income of a discontinued business, देखिए जो बिजनेस बंद हो गया, अब अगर असेसमेंट ईयर की वेट करेंगे बहुत देर हो जाएगी और इसीलिए उसके लिए भी Previous year को ही असेसमेंट ईयर बना दिया गया। तो आप सरकार के नजरिए से सोचिए, आपको बहुत आसानी से चीजें समझ में आ जाएंगी। तो Income Tax के अंदर हमें बेसिकली अपना टैक्स निकालना होता है कि हमारी कितनी टैक्स लायबिलिटी है। तो टैक्स लायबिलिटी हम कैसे निकालते हैं? हम अपनी टोटल इनकम पे निकालते हैं। और टोटल इनकम निकालने के लिए क्या स्टेप्स हम फॉलो करते हैं? सबसे पहले हमें निकालना पड़ता है कि हम कौन सी कैटेगरी में आते हैं, क्या हम इंडिविजुअल हैं, क्या फर्म है, क्या कंपनी है या फिर कुछ और है। फिर हम देखते हैं अपना रेजिडेंशियल स्टेटस कि हम क्या भारत के रेजिडेंट बनते हैं या फिर नहीं बनते। अगर बनते हैं तो अलग प्रोविजन है, नहीं बनते तो अलग प्रोविजन है। फिर हम प्रोविजंस के अकॉर्डिंग अपनी टोटल इनकम यहाँ पे निकालते हैं। हम देखते हैं कि हमने सैलरी कितनी कमाई, रेंट कितना कमाया, बिजनेस से कितना कमाया, इसके अलावा कोई लॉटरी लगी, कोई इंटरेस्ट मिला, सब चीजें हम यहाँ पे जोड़ लेते हैं और फिर फाइनली उस पर टैक्स हम यहाँ पे कंप्यूट करते हैं। और ये सारे जो प्रोविजंस हैं इनसे रिलेटेड, ये हमारे Income Tax एक्ट में गिवन है, कुछ रूल्स में गिवन है, और साथ ही साथ जो हमारा बजट आता है फाइनेंस एक्ट उसमें गिवन है, और साथ ही साथ हमारा जो central board of direct taxes है वो भी कुछ नोटिफिकेशन, सर्कुलर, क्लैरिफिकेशन इशू करता है, और हमारे जो कोर्ट्स हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, वो भी कुछ प्रोनाउंसमेंट करते हैं, कुछ ऑर्डर निकालते हैं जिनको हमें फॉलो करके अपनी सारी कंप्यूटेशन यहाँ पे करनी होती है।
तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको बता रहा था कि हमें सबसे पहले तो ये डिटरमाइन करना है कि हम कौन सी कैटेगरी में आते हैं, हम कौन से कैटेगरी के पर्सन हैं, और फिर हमें अपना रेजिडेंशियल स्टेटस निकालना होता है। अब रेजिडेंशियल स्टेटस की बात करें तो उससे जुड़े प्रोविजन हमारे सेक्शन नंबर सिक्स में गिवन है और रेजिडेंशियल स्टेटस निकाला जाता है on the basis of period of stay in India. अगर आप इंडिया में रहे तो आप इंडिया के रेजिडेंट हैं, अगर नहीं रहे तो इंडिया के रेजिडेंट नहीं है। सीधी सी बात है। सर इंडिया में कितने दिन रहे? तो कहा गया कि अगर आप इन दोनों में से कोई भी कंडीशन पूरी कर देते हैं तो आप रेजिडेंट बनेंगे। पहली है कि आप इंडिया में 182 डेज या उससे ज्यादा मौजूद थे, या फिर पिछले साल में आप इंडिया में 60 दिन या उससे ज्यादा मौजूद थे और पिछले चार सालों में आप इंडिया में तीन सौ पैंसठ दिन या उससे ज्यादा मौजूद थे। इनमें से कोई भी कंडीशन पूरी कर दी तो आप हमारे इंडिया के रेजिडेंट बन जाएंगे। अगर दोनों ही पूरी नहीं की तो आप माय डियर फ्रेंड्स इंडिया के रेजिडेंट नहीं बनेंगे, आप नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। अब अगर एक बार रेजिडेंट बन गए, फिर हम यहां पे आगे चेक करेंगे कि क्या आप ऑर्डिनरी हैं या फिर नॉट ऑर्डिनरी हैं, और साथ ही साथ यहां पे कुछ रिलैक्सेशन भी दी गई है। हमारा जो सेकंड पॉइंट था यहां पे वो कुछ केसेस में एप्लीकेबल नहीं है। दो केसेस हैं जहां पे सेकंड पॉइंट एप्लीकेबल नहीं है। पहला केस वो है कि अगर कोई इंडिया का सिटीजन इंडिया छोड़ के जा रहा है बाहर एम्प्लॉयमेंट के लिए, या फिर वो इंडियन शिप का क्रू मेंबर बन के इंडिया को छोड़ रहा है, तो उसके लिए सेकंड पॉइंट एप्लीकेबल नहीं है। और साथ ही अगर कोई इंडिया का सिटीजन या फिर कोई पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन जो कि इंडिया वापिस आ रहा है, उसके लिए भी सेकंड प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं है। तो अगर वो इंडिया घूमने आ रहा है, comes on a visit to India, उसके लिए भी सेकंड वाला कंडीशन यहां पे एप्लीकेबल नहीं होगा, केवल पहला कंडीशन ही एप्लीकेबल होगा। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपके साथ डिस्कस किया कि किन कंडीशनों को फुलफिल करके आप इंडिया के रेजिडेंट बन जाएंगे, और अगर आप उन कंडीशंस को फुलफिल नहीं करते, दोनों में से एक भी कंडीशन पूरी नहीं करते, तो आप नॉन रेजिडेंट बन जाएंगे। एक बार आप रेजिडेंट बन गए, उसके बाद हमें यह देखना होता है कि क्या आप आम तौर पे ऑर्डिनरीली इंडिया के रेजिडेंट हैं या फिर नहीं है। अगर आप इन दो कंडीशनों को फुलफिल करते हैं तो हम मानेंगे कि आप ऑर्डिनरी रेजिडेंट हैं इंडिया के और आपको ज्यादा इनकम्स पे टैक्स देना पड़ेगा। अगर आप इनमें से एक भी कंडीशन को पूरा नहीं करते, एक भी कंडीशन यहां पे पिट गई, तो आप नॉन यहां पे नॉट ऑर्डिनरीली रेजिडेंट बन जाएंगे।
तो इन दो कंडीशनों की बात करें, पहली कंडीशन है कि आप रेजिडेंट तो बन गए, अब आप पिछले 10 सालों में से कम से कम दो साल इंडिया के रेजिडेंट रहे हों। और दूसरी कंडीशन है कि पिछले सात सालों में आप कम से कम 730 दिन भारत में रहे हों। अगर आप इन दोनों कंडीशनों को एक साथ पूरा कर देते हैं तो आप ऑर्डिनरी रेजिडेंट, आम तौर पे रेजिडेंट बन जाएंगे और इस केस में आपको सभी इनकम्स पे टैक्स देना पड़ जाएगा, चाहे बाहर की इनकम भी हो। तो ये तो रही इंडिविजुअल्स की बात। अगर बात करें अदर देन इंडिविजुअल की, यानी कि अगर हमारी फर्म है या फिर एचयूएफ है, उसके केस में बताया गया हम रेजिडेंट तभी माने जाएंगे जब हमारा कंट्रोल एंड मैनेजमेंट, देखिए जो हम काम कर रहे हैं उसका कंट्रोल और मैनेजमेंट अगर पूरा का पूरा या फिर कुछ हद तक भारत में है, इंडिया में है, तो वो इंडिया के रेजिडेंट बन जाएंगे। यानी कि नॉन रेजिडेंट तो तभी बनेंगे अगर उनका सारा का सारा कंट्रोल इंडिया से बाहर है। और एचयूएफ के केस में फर्दर हम ये भी देखते हैं ऑर्डिनरी है या फिर नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, और उस केस में हम कर्ता पे ये दोनों ऊपर वाली कंडीशन लगा के देखते हैं। अगर बात करें हमारी कंपनी की, अगर इंडियन कंपनी है, भारत में बनी है, तो इंडिया में ही रेजिडेंट मा-, मानी जाएगी। अगर इंडियन कंपनी नहीं है, इंडिया में नहीं बनी, तो तभी इंडिया में रेजिडेंट मानी जाएगी जब उसका place of effective management, POEM, place of effective management जो है अगर इंडिया में होगा। तो यहां पे भी मैनेजमेंट की बात की गई। तो my dear friends, residential status निकालना इसलिए जरूरी था क्योंकि ये डिटरमाइन करेगा कि हमारी कौन सी इनकम पे टैक्स लगेगा। तो अगर हम ऑर्डिनरीली रेजिडेंट हैं, आरओआर की कैटेगरी में आते हैं, तो हमारी सभी इनकम पे टैक्स लगने वाला है, चाहे इंडिया में रिसीव हुई, इंडिया में एक्रू अराइज हुई, चाहे बाहर एक्रू अराइज हुई, हमारी सभी इनकम पे टैक्स लगने वाला है। अगर हम रेजिडेंट तो हैं बट ऑर्डिनरी रेजिडेंट नहीं है, तो इंडिया की जो इनकम है जो इंडिया में रिसीव हुई या फिर इंडिया में अक्रू और अराइज हुई, उस पे तो टैक्स देना पड़ेगा, बट जो इंडिया के बाहर अक्रू और अराइज हुई उस पे जनरली नहीं देना पड़ेगा। बट अगर कोई इंडिया, इंडिया से बाहर इनकम अक्रू अराइज हुई, बट वो इनकम इसलिए अराइज हुई क्योंकि हमारा कोई बिजनेस और प्रोफेशन इंडिया में सेटअप है और उसके कारण वो इनकम हमें इंडिया से बाहर अराइज हो रही है, तो फिर इस केस में ही इन्हें जो है इंडिया में उस पर टैक्स देना पड़ेगा, अदरवाइज इन्हें इंडिया में टैक्स नहीं देना बाहर की इनकम पे।
नॉन रेजिडेंट की बात करें तो केवल इंडिया की इनकम इंडिया में रिसीव या अक्रू राइज हुई उसी पे देंगे, अदरवाइज वो किसी और इनकम पे टैक्स नहीं देंगे, बाहर की इनकम पे वो टैक्स यहाँ पे नहीं देंगे। तो हमने यहाँ पे वर्ड यूज किया इनकम डीम्ड टू अक्रू और अराइज इन इंडिया। हम कौन सी इनकम को अक्रू और अराइज इन इंडिया मानेंगे, तो वो भी बताया गया कि हमारा कोई प्रॉपर्टी है, बिजनेस कनेक्शन है, एसेट है इंडिया में, उससे इनकम मिली, हमने कोई सैलरी मिली हमें for services rendered in India, वो इंडिया में अक्रू अराइज्ड है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इंडिया ने इंडिया के सिटीजन को सैलरी दी फॉर सर्विसेज आउटसाइड इंडिया, उसे भी इंडिया की इनकम ही माना जाएगा क्योंकि भारत सरकार ने वो सैलरी दी है। इंडियन कंपनी ने अगर डिविडेंड दिया या फिर interest royalty fee for technical services Indian government ने दी या फिर इंडियन रेजिडेंट ने दी, तो भी उसे डीम्ड टू अक्रू और अराइज इन इंडिया ही माना जाएगा। तो my dear friends, residential status पहचानने के बाद हमें आगे बढ़ना है, हमें अपनी इनकम कंप्यूट करनी है डिफरेंट हेड्स के अंदर। तो हमारे पास जो डिफरेंट हेड्स हैं उनके अंदर हम इनकम यहाँ पे कंप्यूट करेंगे। Salary, house property, business profession, capital gain, other sources compute करेंगे। और उसे कंप्यूट करने के बाद अगर कोई एडजस्टमेंट करनी है, कोई क्लबिंग ऑफ इनकम करनी है, कोई सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड करना है लॉसेस का, वो करेंगे। फिर हमारी ग्रॉस टोटल इनकम यहाँ पे निकल कर आएगी। और फिर हम कुछ डिडक्शंस जो हमें मिलनी है चैप्टर सिक्स ए के अंदर, सेक्शन 80C से 80U के अंदर, जैसे कोई एलआईसी हमने पे की, जो डिडक्शंस हमें मिलनी है उसे घटा देंगे और फिर हमारी टोटल इनकम निकल कर आएगी। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए कि आपकी ग्रॉस टोटल इनकम जो है वो अलग है और आपकी जो टोटल इनकम है वो अलग है। इनका फर्क आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई टोटल इनकम की बात कर रहा है वो रिडक्शंस घटाने के बाद है, बट अगर कोई ग्रॉस टोटल इनकम की बात कर रहा है तो वो आपकी रिडक्शंस घटाने से पहले है। अगर कंसेप्ट ऑफ टोटल इनकम की बात करें तो उसके बारे में कुछ क्लेरिफिकेशंस भी दी गई कि इनकम कैश और काइंड दोनों में रिसीव हो सकती है, रिसीट बेसिस और अक्रूअल बेसिस दोनों पे हो सकती है, और हो सकता है आपकी इनकम इलीगल सोर्सेज से हो, स्मगलिंग से हो, तो भी टैक्स तो देना ही पड़ेगा। टेम्परेरी हो, परमानेंट हो, एक साथ मिली हो या इंस्टॉलमेंट में मिली हो, आपको टैक्स तो देना ही पड़ेगा। बट साथ ही साथ यहाँ पे इनकम को रेवेन्यू और कैपिटल नेचर में डिस्टिंक्शन करी गई। कहा गया रेवेन्यू नेचर की अगर कोई रिसीट है उस पर तो टैक्स देना ही पड़ेगा, बट अगर कैपिटल नेचर की रिसीट है तो अगर तो स्पेसिफिकली इंक्लूड किया गया है इनकम के डेफिनेशन पे, जैसे अगर इंश्योरेंस क्लेम मिला किसी कैपिटल एसेट के लॉस पे, उसे इंक्लूड किया गया तो तो देना पड़ेगा, अदरवाइज आप कैपिटल रिसीट्स पे जनरली टैक्स नहीं देंगे।
चलिए जी, तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमने सारी इनकम्स अपनी जोड़ ली, टोटल इनकम निकाल ली। अब उस टोटल इनकम पे हमें टैक्स लगाना है। टैक्स किन रेट्स पे लगाना है वो भी यहाँ पे आपको जानना जरूरी है। कुछ स्पेशल इनकम है उन पे स्पेशल रेट से टैक्स लगता है और बाकी जो इनकम बचेगी उस पे स्लैब रेट के हिसाब से टैक्स लगेगा। जो टैक्स लग गया उस पे आपका फर्दर सरचार्ज भी लगेगा। और माय डियर फ्रेंड्स जो टैक्स और सरचार्ज जोड़ के अमाउंट आएगा उसके ऊपर आपका चार परसेंट यहाँ पे सेस लगेगा। पहले तीन परसेंट हुआ करता था, बट अब एक परसेंट हेल्थ सेस भी लगा दिया और चार परसेंट सेस लगेगा और आपकी फिर टैक्स लायबिलिटी निकलेगी और उसमें हो सकता है कोई इंटरेस्ट भी जुड़ जाए। आपकी नेट टैक्स लायबिलिटी आ गई और उसमें से आप घटा देंगे अपना TDS, advance tax, self assessment tax या फिर कोई डबल टैक्सेशन रिलीफ है और फिर फाइनली आपकी नेट पेबल या फिर रिफंडेबल निकल कर आएगा। तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमें टैक्स रेट्स दिए गए हैं फाइनेंशियल ईयर उन्नीस बीस या फिर असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस के। तो बताया गया कि अगर आप रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं जिनकी एज साठ साल से कम है या फिर आप नॉन रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं तो आपके लिए क्या रेट है? अप टू ढाई लाख कोई टैक्स नहीं है, ढाई से पांच लाख पांच परसेंट है, पांच से दस बीस परसेंट है, अबव दस तीस परसेंट टैक्स देना है। अगर आप रेजिडेंट सीनियर सिटीजन हैं, सिक्सटी से एटी इयर्स के बीच में हैं, तो आपको ढाई लाख की जगह यहाँ पे तीन लाख की लिमिट दे दी गई है। अगर आप अस्सी साल से भी ऊपर हैं, रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं, तो पांच लाख तक कोई टैक्स नहीं देना। आपकी जो स्लैब है वो पांच लाख से शुरू होगी, पांच से दस लाख बीस परसेंट, अबव दस लाख तीस परसेंट। और अगर हम बात करें हमारी फर्म्स और कंपनीज के केस में, तो हमारी जो पार्टनरशिप फर्म्स हैं उन्हें तो फ्लैट तीस परसेंट टैक्स देना है। हमारी जो कंपनी है उसमें देखेंगे कि क्या कंपनी डोमेस्टिक है, इंडियन कंपनी है, और अगर इंडियन है तो यह भी देखना पड़ेगा कि उसका प्रीवियस ईयर सतारह अठारह के अंदर क्या टर्नओवर, क्या सेल उसकी चार सौ करोड़ से कम थी, चार सौ करोड़ तक थी। अगर हाँ तो पच्चीस परसेंट टैक्स देना है, अदरवाइज तीस परसेंट टैक्स उसे यहाँ पे देना है। फॉरेन कंपनी को चालीस परसेंट टैक्स यहाँ पे देना है। और साथ ही साथ कंपनीज के केस में हमारे मैट के मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स के प्रोविजंस भी अप्लाई करते हैं और एक कंपनी को पंद्रह percent of the book profits कम से कम टैक्स देना ही पड़ता है। इसके अलावा आपके टैक्स के ऊपर सरचार्ज भी लगाया जाता है। सरचार्ज के रेट आपके अलग-अलग हैं, आपको यहाँ पे गिवन है और ये आपको याद करने हैं। इंडिविजुअल के केस में कुछ अलग रेट हैं, फर्म के केस में कुछ अलग हैं, कंपनी के केस में कुछ अलग हैं और फॉरेन कंपनी के केस में कुछ अलग रेट आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसको माय डियर फ्रेंड्स आप एक बार देख लीजिएगा, आप इन्हें याद कर लीजिएगा।
और इसके साथ साथ कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हैं, जैसे कि अगर आप रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं जिसकी इनकम पांच लाख से ज्यादा नहीं है तो आप 87 ए सेक्शन के अंदर रिबेट भी ले सकते हैं अप टू 12,500। तो अगर मान लीजिए आपकी जो इनकम है चार लाख रुपए आपकी इनकम है, आप रेजिडेंट इंडिविजुअल हैं, तो इस केस में आप 87 ए की रिबेट ले सकते हैं। आपने अपना टैक्स निकाला, आपने देखा ढाई लाख से डेढ़ लाख ज्यादा है, डेढ़ लाख पे पांच परसेंट कितना बना, सेवेंटी फाइव हंड्रेड बना, आपको 12,500 तक की रिबेट मिल सकती थी, तो पूरी 7500 की रिबेट मिल जाएगी और आपका टैक्स यहाँ पे जीरो निकल कर आएगा, निल टैक्स बनेगा। पांच लाख तक की अगर आप, आप आपकी इनकम बनती है तो माय डियर फ्रेंड्स आपको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता, पूरी आपको 87 ए की रिबेट मिल जाती है। और साथ ही साथ कहा गया कि अगर आपको कोई सैलरी के एरियर्स मिलते हैं, कुछ एडवांस मिलता है, तो उस केस में आपको 89 सेक्शन के अंदर टैक्स रिलीफ भी मिल सकता है। और सेक्शन 234 ए, बी और सी जिनको जो पहले हमने भी देखे थे जब आपके साथ टैक्स लायबिलिटी की बात कर रहे थे, उन्हीं की यहाँ पे ब्रीफली एक्सप्लेनेशन दी गई। 234 ए है कि अगर आप रिटर्न अपनी देरी से फाइल करते हैं तो इंटरेस्ट लगेगा। 234 बी है अगर आप एडवांस टैक्स टाइम से जमा नहीं कराते, और अगर आप एडवांस टैक्स जमा करवाते तो हैं बट उसकी इंस्टॉलमेंट की जो लिमिट दे रखी है आप जो है उसको हेर फेर कर देते हैं, आप जो टाइम लिमिट है उसके अंदर जमा नहीं करवाते। एडवांस टैक्स की बात आपके साथ आगे और डिटेल में भी करेंगे। और कुछ हमारे स्पेशल रेट भी हैं, जैसे हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उस पर बीस परसेंट टैक्स लगता है, बट अगर हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कुछ ऐसा है जो कि हमने कोई equity shares, long term equity shares हमने सेल किए थे, अगर ऐसा कोई गेन है, देखिए पहले तो 1038 के अंदर वो एग्जेम्प्ट हो जाता था, बट अगर अब वो एक लाख रुपए से ज्यादा है तो हमें उस पर दस परसेंट कैपिटल गेन देना पड़ता है, दस परसेंट कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ता है। अगर हमारा कोई शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है जो कि सेक्शन 111 ए में कवर हो रहा है, यानी कि हमने कोई इक्विटी शेयर्स ट्रांसफर किए जिसपे हमने सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स भी दे दिया, तो उस पे 15% टैक्स हमारा यहाँ पे लगेगा। हमारी जो भी कैजुअल इनकम है जैसे लॉटरी की, गैम्बलिंग की, बेटिंग की, उस पे फ्लैट 30% का रेट हमें टैक्स देना पड़ेगा। डिविडेंड इनकम पहले एग्जेम्प्ट हुआ करती थी, बट अब कहा गया कि अगर 10 लाख से ज्यादा की डिविडेंड इनकम है तो उस पर आपको 10% टैक्स देना है। अगर कोई अनएक्सप्लेन्ड मनी हमारे पास मिली है, इन्वेस्टमेंट मिली है, कोई अनएक्सप्लेन्ड खर्चा है, तो माय डियर फ्रेंड्स हमें उस पर 60% तक भी टैक्स देना पड़ेगा। तो ऐसी बातें हमारी कुछ स्पेशल रेट्स के अंदर कही गई हैं।
चलिए आगे बात करते हैं कुछ ऐसी इनकम्स की जिन पे हमें टैक्स देना नहीं पड़ता, जो कि टैक्स एग्जाम्प्ट है। जैसे एक पार्टनर को फर्म से प्रॉफिट का शेयर मिला, उस पर टैक्स नहीं देना। एक एम्प्लॉय को एलटीसी मिला, लीव ट्रेवल कंसेशन मिला और उसने कंडीशंस कुछ कंप्लाई कर दी तो टैक्स नहीं देना। हमारे जो भी एम्बेसी है, हाई कमीशन है, उसके उसके इंडिविजुअल को, उसमें जो पर्सन काम कर रहे हैं उन्हें कोई सैलरी मिली इंडिया के अंदर, तो उस पर भी उन्हें टैक्स नहीं देना। अगर इंडिया के लोगों को, जो इंडिया के हमारे एम्बेसडर्स होने वाले हैं, उनको बाहर की कंट्री में भी ऐसी ही एग्जम्पशन दी जाती है। और साथ ही साथ अगर हमारी गवर्नमेंट ने हमारे किसी सिटीजन ऑफ इंडिया को, जो कि इंडिया से बाहर सर्विसेज रेंडर कर रहे हैं, कोई परक्विजिट या अलाउंस दिए हैं, वो भी हमारे एग्जेम्प्ट हैं। अगर आपको कोई कंपनसेशन मिली है at the time of retrenchment, आपको नौकरी से निकाला गया और कुछ कंपनसेशन मिली, तो उस पर भी आपको टैक्स नहीं देना। मैक्सिमम एग्जम्पशन 5 लाख तक की यहाँ पे मिल सकती है। और अगर आप वॉलंटरली रिटायर हो रहे हैं और उस टाइम पे आपको कोई कंपनसेशन मिल रहा है, तो भी माय डियर फ्रेंड्स आपको 5 लाख तक की एग्जम्पशन यहाँ पे दी गई है। अगर कोई डिजास्टर के अंदर आप मान लीजिए कोई आपका नुकसान हो गया था और आपको उसकी कोई कंपनसेशन मिल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट से, स्टेट गवर्नमेंट से, लोकल अथॉरिटी से, तो उसे भी माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे एग्जेम्प्ट किया गया है। इसके अलावा हमने कोई एलआईसी करवाई थी और उसके अंदर मान लीजिए हमारी कोई मैच्योरिटी हो गई या फिर कोई बोनस मिला, कोई हमें पैसे मिले, तो वो भी हमारी सेक्शन टेन टेन डी के अंदर एग्जेम्प्ट किए गए हैं। हमें कोई पढ़ाई करने के लिए स्कॉलरशिप मिलती है तो वो हमारा सेक्शन टेन सिक्सटीन के अंदर एग्जेम्प्ट है। हमारे एमपी एमएलए जो हैं उन्हें डेली अलाउंस मिलता है, वो भी एग्जेम्प्ट है। फैमिली पेंशन मिली किनको, हमारे मेंबर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस, जो हमारे आर्मी के लोग हैं, उनकी विडो को या फिर उनके बच्चों को कुछ फैमिली पेंशन मिली, वो भी एग्जेम्प्ट की गई है। और अगर हमारी किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन की इनकम है जो कि पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है या फिर सोसाइटी है जो कि खादी के डेवलपमेंट के लिए काम कर रहा है, उसकी इनकम को भी टैक्स एग्जेम्प्ट किया गया है। और साथ ही साथ कहा गया कि अगर आपकी इनकम में आपके माइनर चाइल्ड की इनकम को क्लब किया गया, देखिए आपके माइनर चाइल्ड की कुछ इनकम है और उसे आपकी इनकम में यहाँ पे क्लब कर लिया गया है, तो उस केस में आपको यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज की एग्जम्पशन मिलेगी, पंद्रह सौ रुपए पर माइनर चाइल्ड की एग्जम्पशन मिलेगी। और सेक्शन टेन डबल ए के अंदर हमारी जो भी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं उसके अंदर जो भी वो बिजनेस कर रहे हैं उनके पंद्रह साल तक के प्रॉफिट्स पे एग्जम्पशन देने की बात की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एग्रीकल्चर इनकम की बात करते हैं। तो एग्रीकल्चर इनकम आप सभी ने सुना होगा, टैक्स एग्जेम्प्ट होती है, बट कुछ कंडीशंस आपको पूरी करनी होती हैं। जैसे आपकी जो एग्रीकल्चर लैंड है वो इंडिया के अंदर लोकेटेड होनी चाहिए और उस पर एग्रीकल्चरल पर्पसेस का ही काम होना चाहिए। चाहे आपको उस पर रेंट मिल जाए, चाहे आप खुद उस पर खेती बाड़ी करें और उसकी इनकम मिल जाए, तो हम उसे एग्रीकल्चर इनकम मान लेंगे।
या फिर आपने अपनी एग्रीकल्चर लैंड पे एक फार्म हाउस बनाया जहां पे आप जो भी प्रोड्यूस करते हैं वो सामान रखते हैं या फिर एज अ स्टोर रूम उसे यूज कर रहे हैं, तो उसकी कोई इनकम मिली, उसका कोई रेंट मिला, वो भी आपके लिए एग्रीकल्चर इनकम ही माना जाएगा। बट यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स कुछ ऐसी इनकम्स हैं जो कि लगती हैं एग्रीकल्चर इनकम बट वो नहीं है। जैसे आपने एग्रीकल्चर लैंड बेची तो वो एग्रीकल्चर इनकम नहीं है। आपकी poultry farming, bee hiving, dairy farming ऐसी कोई इनकम है वो भी एग्रीकल्चर इनकम नहीं है। और साथ ही साथ अगर कोई कंपनी एग्रीकल्चर इनकम कमा रही है, उसमें से वो डिविडेंड दे रही है, तो वो डिविडेंड हमारा एग्रीकल्चर इनकम नहीं माना जाएगा। तो माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे बताया गया कि वैसे तो आपकी एग्रीकल्चरल इनकम एग्जेम्प्ट है, बट आपकी बाकी इनकम निकालते हुए हम एग्रीकल्चर इनकम को भी कंसीडर कर लेते हैं। तो उससे रिलेटेड बातें कुछ यहाँ पे बताई गई हैं कि हम इंडिविजुअल HUF, AOP, BOI और आर्टिफिशियल पर्सन के केस में पार्शियल इंटीग्रेशन की स्कीम लगाते हैं, यानी कि एग्रीकल्चर इनकम को नॉन एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स निकालने के लिए इस्तेमाल करते हैं। कब करते हैं? अगर हमारी एग्रीकल्चर इनकम 5000 से ज्यादा हो और नॉन एग्रीकल्चर इनकम हमारी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा हो, यानी कि 2.5 लाख रुपए से ज्यादा हो रेजिडेंट इंडिविजुअल के केस में जिसकी उम्र 60 साल से कम है। और यहाँ पे बताया गया कि कई बार आपकी कॉम्पोजिट इनकम होती है, यानी कि उसमें कुछ एग्रीकल्चर का पोर्शन होता है, कुछ बिजनेस का पोर्शन होता है। जैसे आपने रबड़ मैन्युफैक्चर किया तो आपने कुछ एग्रीकल्चर का काम किया, कुछ एग्रीकल्चर ऑपरेशंस किए और इसके अलावा कुछ बाकी काम किए जो कि एग्रीकल्चर के अंदर नहीं आते, तो उसमें 65% इनकम एग्रीकल्चर मानी जाएगी और 35% बिजनेस मानी जाएगी। अगर आपने कॉफी मैन्युफैक्चर करी और उसे बेचा यहाँ पे, तो उसके अंदर भी दो केस बनाए गए, या फिर आप पहले तो आपने ग्रो किया उसे और कुछ प्रिजर्व किया, क्योर किया, तो उस केस में आपकी एग्रीकल्चर इनकम ज्यादा है, 75% है। अगर आपने ग्रो किया, क्योर किया और साथ ही साथ रोस्ट और ग्राउंड भी किया, तो आपने यहाँ पे बिजनेस वाला काम और ज्यादा कर लिया, तो आपकी एग्रीकल्चर इनकम केवल 60% ही मानी जाएगी। टी मैन्युफैक्चरिंग के केस में अगेन आपकी 60% इनकम एग्रीकल्चर होगी और बाकी बिजनेस इनकम मानी जाएगी। तो ये थी बात कुछ कॉम्पोजिट इनकम की जो कि आपको याद कर लेनी है। तो my dear friends, exempted incomes के बाद अब आते हैं डिफरेंट हेड्स ऑफ इनकम पे। सेक्शन 14 के अंदर 5 हेड ऑफ इनकम हमें बताए गए हैं। आइए एक एक करके इनके ऊपर अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। आइए तो बात करते हैं income under the head salary की। तो बताया गया कि सैलरी हेड में आपकी इनकम तभी टैक्सेबल होगी अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है, यानी कि अगर आप किसी के लिए काम करते हैं, आप उसके एम्प्लॉय हैं, आपको जो इनकम मिली वो सैलरी मान ली जाएगी। हमारे जो एमपी एमएलए हैं उसे गवर्नमेंट का एम्प्लॉय नहीं मानते, इसलिए जो उन्हें सैलरी मिल रही है, रेम्यूनरेशन मिल रही है, उसे income under the head salary नहीं मानते, उसे अदर सोर्सेज में टैक्स किया जाता है।
और साथ ही साथ बताया गया हमारे जो पार्टनर हैं फर्म के, उन्हें फर्म से सैलरी, बोनस, कमीशन, रेम्यूनरेशन कुछ भी मिल रहा है, वो उनकी बिजनेस इनकम मानी जाती है, वो उनकी सैलरी की इनकम नहीं मानी जाती। आपकी सैलरी के अंदर बहुत सारी चीजें आ जाएँगी। सैलरी का मतलब केवल बेसिक सैलरी नहीं है, उसके अलावा जो भी allowances, gratuity, fees, commission, pension, advance leave encashment, जो भी आपको मिल रहा है यहाँ पे, सभी जो है यहाँ पे सैलरी के डेफिनेशन में आ जाएँगे। और साथ ही साथ बताया गया कि कई बार आपको सैलरी के एरियर्स भी मिलते हैं। आपकी सैलरी पिछले साल से बढ़ा दी और एरियर्स आपको दिए गए, वो भी आपको सैलरी हेड में ही उन पे टैक्स देना पड़ता है, आपकी सैलरी में ही इंक्लूड होते हैं। Salary is taxable on receipt और due basis whichever is earlier. आपकी सैलरी आपको मिल गई या फिर ड्यू हो गई तो माय डियर फ्रेंड्स वो आपकी इनकम में जोड़ ली जाएगी। अगर एडवांस में सैलरी मिल गई, मान लीजिए अगले साल की सैलरी आपको इसी साल एडवांस में मिल गई, तो इसी साल ही आपको टैक्स देना पड़ेगा, क्योंकि हमारा रूल है रिसीट और ड्यू व्हिचएवर इज अर्लियर। तो जैसा आपको बता रहे थे कि सैलरी के अंदर आपके अलाउंसेस भी आते हैं। अब कुछ अलाउंसेस ऐसे हैं जिन पे पूरा का पूरा टैक्स लग जाता है, जैसे डियरनेस अलाउंस, महँगाई भत्ता, medical allowance, tiffin allowance, servant allowance, non practising allowance जो कि डॉक्टर्स को दिया जाता है, डेप्यूटेशन अलाउंस, टेलीफोन अलाउंस, ये फुली टैक्सेबल हैं। जो भी पैसे मिले पूरे के पूरे इनकम में जोड़ लिए जाएँगे। कुछ ऐसे हैं जो कि पार्शियली एग्जेम्प्ट हैं, यानी कि अगर आपने इन अलाउंसेस को एक्चुअल में खर्चा कर दिया, एक्चुअल में ही इनकर कर दिया, तो आप पे टैक्स नहीं लगेगा। बट अगर आपको ये अलाउंस मिला तो पूरा, बट आपने खर्च नहीं किया पूरा, तो बैलेंस पे टैक्स लग जाएगा। जैसे कन्वेयंस अलाउंस है, डेली अलाउंस है, हेल्पर अलाउंस है, यूनिफॉर्म अलाउंस है, ट्रेवलिंग अलाउंस है और रिसर्च करने के लिए अलाउंस है। और कुछ अलाउंस ऐसे हैं जो कि पूरे तरीके से एग्जेम्प्ट हैं, जैसे हमारे गवर्नमेंट एम्प्लॉइज जो कि इंडिया से बाहर पोस्टेड है उन्हें अलाउंस मिले, यूनाइटेड नेशन के एम्प्लॉइज को अलाउंसेस मिले, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जो अलाउंसेस मिले वो पूरी तरीके से माय डियर फ्रेंड्स एग्जेम्प्ट यहाँ पे किए गए हैं। अगर बात करें पार्टली टैक्सेबल अलाउंसेस की, तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमारे पास कुछ अलाउंसेस की लिस्ट है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है हाउस रेंट अलाउंस सेक्शन 1013 ए के अंदर। तो बताया गया कि अगर आपको कोई हाउस रेंट अलाउंस मिल रहा है, देखिए आप जो है एम्प्लॉई हैं पर आपने घर किराए पे लिया है और आप उसका रेंट देते हैं और उसी के लिए आपको कुछ अलाउंस मिलता है, तो वो आपका एग्जम्प्ट होगा up to the least of the following. तो इन तीनों में से जो कम होगा उतनी एग्जम्पशन आपको मिलेगी। आपकी सैलरी का 50% अगर आप मेट्रो सिटीज दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता में रहते हैं, या फिर आपकी सैलरी का 40%, या फिर आपको एचआरए कितना मिला, या फिर rent paid minus ten percent of the salary. ये तीनों लिमिट्स हम कंप्यूट करेंगे, उसमें जो भी लीस्ट निकल कर आएगा उतनी एग्जम्पशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सैलरी का मीनिंग भी यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया, basic plus DA plus percentage commission on turnover.
इसके अलावा कुछ और अलाउंसेस हैं, जैसे ट्राइबल एरिया में रहने का अलाउंस है तो दो हजार रुपए महीना आपको एग्जम्पशन मिलती है उसकी। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, बच्चों को पढ़ाने के लिए अलाउंस है, तो hundred per month per child for two children आपको एग्जम्पशन यहाँ पे मिल जाती है। यानी कि अगर आपके दो बच्चों से ज्यादा बच्चे हैं तो फिर आपको बाकी बच्चों की एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। ऐसे ही हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस के केस में आपको 300 per month per child exemption मिलती है, again up to two children. Transport allowance अगर किसी हैंडीकैप्ड को दिया जा रहा है तो उसे बत्तीस सौ रुपए पर मंथ तक की एग्जम्पशन यहाँ पे मिलती है। चलिए आगे बात करते हैं परक्विजिट्स की। देखिए अलाउंसेस के अलावा आपको कुछ बेनिफिट्स फैसिलिटीज भी दी जा सकती हैं जो कि आपके परक्विजिट्स में आ जाएंगी, और कुछ परक्विजिट्स ऐसे हैं जो कि टैक्सेबल हैं और कुछ ऐसे हैं जो कि टैक्स फ्री हैं। अगर टैक्स फ्री परक्विजिट की बात करें तो जैसे आपको कुछ रिक्रिएशनल की फैसिलिटी दी, आपको कोई ट्रेनिंग या फिर रिफ्रेशन, रिफ्रेशर कोर्स करवाया, आपको कोई क्लब फैसिलिटी दी जो कि सभी इंप्लॉइज को दी जा रही है, आपके टेलीफोन मोबाइल का खर्चा जो है एम्प्लॉयर ने रीइंबर्स आपको कर दिया, आपके नाम पे एक्सीडेंट पॉलिसी का प्रीमियम दे दिया, आपको रिफ्रेशमेंट दी या फिर आपको लंच डिनर कराया अप टू पचास रुपए पर मील आपके लिए तो भी एग्जाम्प्ट हो जाएगा। आपको गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं आप और आपको इंडिया से बाहर काम करने के परक्विजिट्स मिले, वो भी एग्जाम्प्ट हैं। आपको लैपटॉप या फिर कंप्यूटर इस्तेमाल करने के लिए दिया गया, एग्जाम्प्ट है। आपको पांच हजार रुपए तक का पूरे साल का कोई गिफ्ट दिया गया तो भी एग्जाम्प्ट है। इसके अलावा पहले मेडिकल रीइंबर्समेंट भी अप टू पंद्रह हजार यहाँ पे टैक्स फ्री परक्विजिट हुआ करती थी, बट my dear friends अब जो है स्टैंडर्ड डिडक्शन दे दी जाती है और मेडिकल रीइंबर्समेंट को यहां से निकाल दिया गया है। अगर बात करें टैक्सेबल परक्विजिट की, आपको कोई रेंट फ्री रहने के लिए अकोमोडेशन दे दी गई, आपको कोई इंटरेस्ट फ्री या फिर कंसेशनल इंटरेस्ट का लोन दे दिया गया जो कि बीस हजार रुपए से ज्यादा है, आपको या फिर आपके फैमिली मेंबर को कुछ मूवेबल एसेट्स दिए इस्तेमाल करने के लिए, जैसे मोटर कार दी, आपको वो एसेट्स कम दाम पे ट्रांसफर कर दिए, गैस इलेक्ट्रिसिटी वाटर आपको दे दिया, फैसिलिटी दे दी, आपको एजुकेशनल फैसिलिटीज दे दी, क्रेडिट कार्ड का खर्चा आपका दे दिया, क्लब का एक्सपेंडिचर आपका दे दिया, health club, sports, similar facilities. Again अगर सभी इंप्लॉइज को दिए जा रहे हैं तो एग्जाम्प्ट होंगे, अदरवाइज आपको टैक्स देना पड़ जाएगा। और स्वेट इक्विटी आपको सस्ते दाम में शेयर्स दिए जा रहे हैं तो भी my dear friends वो टैक्सेबल परक्विजिट में आ जाएंगे। चलिए अब आते हैं रिटायरमेंट बेनिफिट्स की तरफ। आपने काम किया, अब आप रिटायर हो गए, अब आपको पेंशन मिलेगी, उस पेंशन पे भी सरकार को टैक्स चाहिए। देखिए पेंशन हमारे पास दो टाइप की है, एक है अनकम्यूटेड पेंशन और दूसरी है कम्यूटेड पेंशन। अनकम्यूटेड का मतलब है कि आपको हर महीने कुछ पेंशन मिलती जाती है। कम्यूटेड का मतलब है आपने सारी पेंशन इकट्ठी लमसम ले ली। अगर आपको अनकम्यूटेड पीरियोडिकली हर महीने पेंशन मिल रही है, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं चाहे नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, आपको उस पर टैक्स देना पड़ेगा according to your slab rate.
अगर आपने सारी पेंशन इकट्ठी ले ली, देखिए एक साथ ही ढेर सारा पैसा ले लिया, आपकी इनकम उस साल में ज्यादा हो जाएगी और उस पर टैक्स ज्यादा बन जाएगा, इसीलिए यहाँ पे कुछ एग्जम्पशंस दी गई हैं। अगर तो आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आपने सरकार के लिए बहुत काम ऑलरेडी कर लिया है, तो आपके लिए तो यह फुली एग्जेम्प्ट है। बट अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपने सारी पेंशन इकट्ठी ले ली है, तो उस केस में हम देखेंगे कि क्या आपको ग्रेचुटी भी मिल रही है, क्या आपको ग्रेचुटी भी मिल रही है। ग्रेचुटी की बात आगे करेंगे। अगर ग्रेचुटी भी आपको मिल रही है तो आपको one third of the hundred percent of the commuted pension exempt कर दी जाएगी। देखिए जो भी आपकी टोटल कम्यूटेड पेंशन, अगर आप पूरी पेंशन कम्यूट करा लेते, इकट्ठी ले लेते, उसका वन थर्ड जो है उसकी एग्जम्पशन आपको दे देंगे। बट अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिलती तो आपको नुकसान हो रहा है ग्रेचुटी का, तो यहाँ पे हम आपकी एग्जम्पशन बढ़ा रहे हैं, आपको पचास percent of the total commuted pension, अगर पूरी पेंशन कम्यूट करा लेते, लमसम ले लेते, उसका पचास परसेंट की आपको यहाँ पे एग्जम्पशन मिल जाएगी। तो ये भी माय डियर फ्रेंड्स आपको याद रखना है। इसके बाद है ग्रेचुटी। देखिए ग्रेचुटी तब दी जाती है कि अगर किसी एम्प्लॉय ने आपके लिए बहुत लंबे समय तक काम किया, यूजुअली पांच साल से ज्यादा काम किया, हमारे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए या फिर डिफेंस सर्विसेज के मेंबर्स के लिए, तो जो भी ग्रेचुटी मिली वो आपकी पूरी एग्जेम्प्ट होती है। बाकी एम्प्लॉइज को इस पर टैक्स देना पड़ता है, बीस लाख तक की एग्जम्पशन वो क्लेम यहाँ पे कर सकते हैं। अगर बात करें लीव एनकैशमेंट की, देखिए आपकी कुछ छुट्टियां बची थी जो कि आपने एनकैश करा ली, अगर आपने during the continuity of the employment ही करा ली, यानी कि रिटायरमेंट से पहले करा ली, तो, तो आपको पूरी तरीके से इन पर टैक्स देना पड़ेगा। अगर रिटायरमेंट के टाइम पे कराई तो आपको कुछ एग्जम्पशन यहाँ पे मिल सकती हैं। अगर तो आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो, तो पूरी एग्जम्पशन मिल जाएगी। अगर आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो तीन लाख तक की एग्जम्पशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो ऐसी बात यहाँ पे लीव एनकैशमेंट के लिए भी की गई। चलिए जी, अगला रिटायरमेंट बेनिफिट है प्रोविडेंट फंड पीएफ। आप सभी ने सुना होगा कि रिटायर होने पे पीएफ का पैसा भी मिलता है। तो अब पीएफ का पैसा जो है कैसे उसकी टैक्सेबिलिटी रहेगी, ये डिपेंड करेगा कि कौन से फंड में आपने इन्वेस्ट किया था। क्या आपने स्टेट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में इन्वेस्ट किया था? अगर आपने किसी स्टेट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में, आप किसी सरकारी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉई हैं और किसी स्टेट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में आपने इन्वेस्ट किया, तो आपकी कंट्रीब्यूशन पे आपको एटीसी की डिडक्शन मिलेगी। एम्प्लॉयर की जो भी कंट्रीब्यूशन होगी आपके बिहाफ पे वो टैक्स फ्री रहेगी। जो इंटरेस्ट मिलेगा आपको प्रोविडेंट फंड पे वो भी पूरी तरीके से एग्जेम्प्ट रहेगा। और जब आप रिटायर होंगे या फिर आपकी सर्विसेज टर्मिनेट होंगी तो आपको जो भी पूरा पैसा मिलेगा वो भी पूरे तरीके से एग्जेम्प्ट होगा। अगर आपने किसी रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड जो कि सरकार द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है उसमें पैसे लगाए तो एटीसी की रिडक्शन पूरी मिलेगी।
और एम्प्लॉयर की कंट्रीब्यूशन अगर up to 12 percent of the salary उसने कंट्रीब्यूट किया एग्जाम्प्ट हो जाएगा। इंटरेस्ट अगर आपको मिला अप टू साढ़े नौ परसेंट वो भी एग्जाम्प्ट हो जाएगा। और रिटायरमेंट पे जो भी पैसे मिले वो भी एग्जाम्प्ट हो जाएंगे, बट वो पैसे आपको पांच साल की सर्विस के बाद मिले होने चाहिए। पांच साल से पहले तब मिल सकते हैं या तो आपकी हेल्थ बहुत खराब हो गई हो या फिर एम्प्लॉयर का बिजनेस यहाँ पे बंद ही हो गया हो। इसके बाद है अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड। देखिए अनरिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड तो सिंपली एक इन्वेस्टमेंट की तरह है कि कहीं भी इन्वेस्टमेंट कर लो वो सरकार द्वारा रिकॉग्नाइज्ड नहीं है, तो इसमें आपने कंट्रीब्यूट किया तो कोई टैक्स डिडक्शन नहीं मिलेगी। एम्प्लॉयर ने कंट्रीब्यूट किया और जो भी इसका इंटरेस्ट है अब वो तो एम्प्लॉयर ने डायरेक्टली उसके अंदर कंट्रीब्यूट कर दिया, इनिशियली तो आप पे कोई टैक्स नहीं लगेगा, बट मैच्योरिटी के टाइम में जब ये फंड मैच्योर होगा आपके रिटायरमेंट पे, आपको ये सारे पैसे मिलेंगे, आपको एम्प्लॉयर की कंट्रीब्यूशन भी मिलेगी, आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा यहाँ पे। अब कहा गया कि जो भी एम्प्लॉयर की कंट्रीब्यूशन होगी और उस कंट्रीब्यूशन का जो ब्याज होगा उसे आपकी सैलरी इनकम के फॉर्म में टैक्स किया जाएगा, और जो आपकी अपनी कंट्रीब्यूशन का टैक्स होगा वो तो सिंपली आपके इन्वेस्टमेंट की इनकम हो गई और उसे हम यहाँ पे अदर सोर्सेज में लेकर आएंगे। ये बात यहाँ पे की गई। आपकी जो अपनी कंट्रीब्यूशन है उस पे तो टैक्स नहीं लगेगा, बट आपकी अपनी कंट्रीब्यूशन के इंटरेस्ट पे अदर सोर्सेज में टैक्स लगेगा। अगर बात करें पब्लिक प्रोविडेंट फंड की तो 80C में एग्जम्पशन आपको मिलती है। यहाँ पे एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन और का कंसेप्ट एप्लीकेबल नहीं है क्योंकि पीपीएफ में पैसा वही लोग जमा कराते हैं जो कि सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं, जैसे कि मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूं। और साथ ही साथ अगर इस पे कोई इंटरेस्ट मिल रहा है पूरे तरीके से एग्जाम्प्ट है, मैच्योरिटी पे जो पैसे मिलेंगे वो भी यहाँ पे पूरी तरीके से एग्जाम्प्ट है। तो finally my dear friend, salary के बारे में बहुत सारी बातें आपके साथ कर ली। तो सैलरी की इनकम आपको कैसे निकालनी है, आपको अपनी सैलरी, आपको टैक्सेबल अलाउंसेस, टैक्सेबल परक्विजिट्स जोड़ने हैं, आपकी ग्रॉस सैलरी निकल आएगी। फिर सेक्शन 16 के अंदर आपको कुछ डिडक्शंस मिलती हैं, जैसे अगर आपकी सरकार ने कोई प्रोफेशनल टैक्स आपसे वसूला उसकी डिडक्शन मिलेगी। सरकारी एम्प्लॉइज को एंटरटेनमेंट अलाउंस की 5000 तक की डिडक्शन मिलेगी। और साथ ही साथ माय डियर फ्रेंड्स हमें स्टैंडर्ड डिडक्शन भी यहाँ पे दी जाती है। साथ ही साथ हमें यहाँ पे स्टैंडर्ड डिडक्शन भी एक दी जाती है। स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको बताया गया कि अप टू पचास हजार तक की डिडक्शन आपको दी जाती है। फाइनेंशियल ईयर 2018-19 में आपके लिए ये चालीस हजार थी और अब इसे बढ़ाकर यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2019-20 से इसे बढ़ाकर पचास हजार कर दिया गया है। तो इतनी आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन भी यहाँ पे मिल जाएगी। चलिए जी, तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी हाउस प्रॉपर्टी इनकम की, यानी कि घर के किराए की जो इनकम आपको मिली वो यहाँ पे आपकी टैक्सेबल हो जाएगी। सेक्शन 22 के अंदर तीन कंडीशंस बताई गई। अगर आप इन तीनों कंडीशन को पूरा करते हैं तो आपकी इनकम को हाउस प्रॉपर्टी की इनकम माना जाएगा और इस हेड में उसे टैक्स किया जाएगा। कौन कौन सी कंडीशन है?
पहली तो कहा गया कि प्रॉपर्टी के अंदर आपकी बिल्डिंग और लैंड जो है उससे जुड़ी हुई हो सकती है, आपकी बिल्डिंग होगी या फिर बिल्डिंग से जुड़ी हुई कुछ लैंड होगी। बट यहाँ पे वेकेंट लैंड अगर आपकी है तो वो इस हेड में कवर नहीं होगी। अगर आपको वेकेंट लैंड पे रेंट मिल रहा है तो वो आपका अदर सोर्सेज में टैक्सेबल किया जाएगा। तो यहाँ तो बिल्डिंग होनी जरूरी है, बिल्डिंग के आसपास कुछ लैंड हो सकती है। आप उस प्रॉपर्टी के मालिक होने चाहिए, ओनर होने चाहिए। आप उस प्रॉपर्टी को अपने बिजनेस और प्रोफेशन के लिए नहीं इस्तेमाल कर रहे होने चाहिए जिसके प्रॉफिट आप Income Tax में ऑलरेडी चार्जेबल करवा रहे हैं अंडर द हेड पीजीबीपी। तो ओनर होने चाहिए बिल्डिंग के और अपने बिजनेस के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो my dear friends आपकी इनकम इस हेड में टैक्सेबल हो जाएगी। बट कुछ केसेस ऐसे हैं जिसमें आपकी रेंटल इनकम तो है बट आपको उस पर टैक्स नहीं देना। जैसे income from farm house, again agriculture income में आ जाएगी। लोकल अथॉरिटी की प्रॉपर्टी इनकम, पॉलिटिकल पार्टी की प्रॉपर्टी इनकम, आपकी ट्रेड यूनियन की प्रॉपर्टी इनकम, या फिर हमारे जो पुराने राजा महाराजा रूलर्स हैं उनको एक पैलेस रखने की इजाजत दे दी गई है और उस एक पैलेस की जो भी एनुअल वैल्यू होगी उसको हम उनके हैंड में टैक्सेबल नहीं करेंगे। और साथ ही साथ दो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी, देखिए पहले ये एक होता था, अब दो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की आपको यहां पे एग्जम्पशन दे दी गई है कि उन पे आपका टैक्स नहीं लगेगा। अदरवाइज आपकी जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी हुआ करती थी उस पे आपको नोशनल बेसिस पे टैक्स देना पड़ता था। अब दो पे नहीं देना, दो से ज्यादा है तो आपको फिर देना पड़ेगा। चलिए तो देखते हैं कि कैसे एनुअल वैल्यू को हम यहाँ पे कंप्यूट करने वाले हैं। देखिए एनुअल वैल्यू कंप्यूट करने के लिए क्या स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं। सबसे पहले तो हमें ग्रॉस एनुअल वैल्यू जीएवी निकालनी है। कैसे निकालनी है इसे अगली स्लाइड पे हम जानेंगे। आप इसे फिलहाल मान लीजिए कि जो भी आपको रेंटल इनकम हुई वो आपकी जीएवी है। इसमें से आपको म्युनिसिपल टैक्सेस जो आपने पे किए ड्यूरिंग द ईयर, चाहे इस साल के पे किए, चाहे पिछले सालों के पे किए, चाहे अगले सालों के एडवांस में पे कर दिए, सभी आप यहां से घटा देंगे। फिर आपकी निकल आएगी नेट एनुअल वैल्यू, जिसे प्यार से एनएवी भी बुलाया जाता है। इसमें से फर्दर आपको दो डिडक्शन मिलेंगी, एक है स्टैंडर्ड डिडक्शन 30% की और दूसरी है इंटरेस्ट ऑन बोरोड कैपिटल की। आपने कोई लोन लिया प्रॉपर्टी के लिए, उसके इंटरेस्ट की भी डिडक्शन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। अब बताया गया कि अगर तो आपने प्रॉपर्टी रेंट पे दे रखी है तो, तो जितना भी आपका इंटरेस्ट है उस सारे की डिडक्शन आपको मिल जाएगी। बट अगर आपने प्रॉपर्टी रेंट पे नहीं देखी, नहीं दे रखी, खुद सेल्फ ऑक्यूपाई कर रखी है, तो इस केस में आपका रेंट तो जीरो होगा और आपकी एनएवी इस केस में जीरो मानी जाएगी, एनएवी आपकी इस केस में नील हो जाएगी। तो अब जो है आप आगे इसमें से डिडक्शन लेंगे, स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगी नहीं क्योंकि एनएवी नील हो गई। बोरोइंग की डिडक्शन मिलेगी, इंटरेस्ट की डिडक्शन मिलेगी, कितने मिलेगी? बोला गया मैक्सिमम 2 लाख मिलेगी। और 2 लाख में से भी अगर कुछ कंडीशन फुलफिल नहीं करते तो फिर आपको केवल 30,000 की ही डिडक्शन मिलेगी। तो अगर जैसे आपने प्रॉपर्टी की कंस्ट्रक्शन करनी थी वो 5 सालों में नहीं की तो आपको भी 30,000 की ही मिलेगी।
और साथ ही साथ अगर आपने लोन जो है रिपेयर रेनोवेशन के लिए लिया तो भी आपको तीस हजार तक की ही रिडक्शन यहाँ पे मिलेगी। तो ऐसी कुछ कंडीशंस दे रखी हैं जो कि अगर पूरी ना करो तो दो लाख की बजाय तीस हजार तक की ही आपको मैक्सिमम रिडक्शन यहाँ पे मिलती है। और साथ ही साथ यहाँ पे एक हमें और पॉइंट दिया गया है कि अगर आपका कोई प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट है, देखिए हाउस प्रॉपर्टी एक दो दिन में तो बन नहीं जाती, काफी टाइम लग जाता है, तो जो भी आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट है, जब प्रॉपर्टी आपकी अंडर कंस्ट्रक्शन थी, उस पीरियड का इंटरेस्ट भी आप एज ए रिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। जब हाउस प्रॉपर्टी बन जाए तो उसके बाद पांच इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट में उसकी रिडक्शन आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। आइए सीखते हैं कैसे निकालने वाले हैं ग्रॉस एनुअल वैल्यू। देखिए जीएवी बेसिकली आपका रेंट ही है कि जो रेंट आपको मिला प्रॉपर्टी का वो आपकी जीएवी है। बट कई केसेस में सरकार को पता है कि आप कोशिश करेंगे कि रेंट कम दिखाएंगे और आप टैक्स कम देना चाहेंगे, तो सरकार ने कहा कि जो रेंट आपको मिला वो रेंट जो है उचित होना चाहिए, वाजिब होना चाहिए। अगर आपने रेंट जानबूझ के कम दिखाया तो हम उसकी जगह पे एक्सपेक्टेड रेंट जो होना चाहिए था उस पे टैक्स लगा देंगे। तो कहा गया gross annual value will be the higher of expected rent and actual rent. अब एक्सपेक्टेड रेंट के बारे में बताया गया कि एक्सपेक्टेड रेंट क्या है, तो कहा गया कि आप देखो उस एरिया का, उस मोहल्ले का फेयर रेंट क्या है, उस जगह पे फेयर रेंट क्या होना चाहिए। आप म्यूनिसिपल वैल्यू देखो, ये वो वैल्यू है जो कि म्यूनिसिपल अथॉरिटीज निकालती हैं म्यूनिसिपल टैक्स कैलकुलेशन करने के लिए। आप इन दोनों को देखो, इनमें से जो ज्यादा है उसे एक्सपेक्टेड रेंट मान लो, बट आपका एक्सपेक्टेड रेंट आपके स्टैंडर्ड रेंट से ज्यादा नहीं होगा। देखिए स्टैंडर्ड रेंट आपके रेंट कंट्रोल एक्ट ने फिक्स किया है कि इससे ज्यादा रेंट नहीं वसूल सकते, तो इससे ज्यादा आपका रेंट नहीं हो सकता। तो एक्सपेक्टेड रेंट निकालो, उसे एक्चुअल रेंट से कंपेयर करो, जो ज्यादा है उसे अपनी ग्रॉस एनुअल वैल्यू आप बना लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो हमारे पास यहाँ पे कुछ केसेस दिए गए हैं। जैसे पहला केस अगर मैं यहाँ पे देखूं तो म्यूनिसिपल वैल्यू दी है तीस हजार, एक्चुअल रेंट है चालीस हजार, फेयर रेंट है थर्टी सिक्स थाउजेंड छत्तीस हजार, स्टैंडर्ड रेंट है तीस हजार। तो इस केस के अंदर एक तरफ तो एक्चुअल रेंट है और दूसरी तरफ एक्सपेक्टेड रेंट है। Expected rent will be higher of municipal value and fair rent, यानी कि छत्तीस हजार होगा, but it can not exceed standard rent, यानी कि तीस हजार होगा एक्सपेक्टेड रेंट। अब हमारा GAV will be the higher of actual and expected rent, यानी कि चालीस और तीस में से जो हायर है यानी कि फोर्टी थाउजेंड हमारी जीएवी यहाँ पे हो जाएगी। ऐसे ही बाकी केसेस को आप एक बार खुद से ट्राई कीजिएगा। चलिए जी, तो बढ़ चुके हैं हमारे अगले हेड ऑफ इनकम की तरफ, जो कि है income under the head business और प्रोफेशन। तो इसका स्कोप हमारे सेक्शन अट्ठाईस में बताया गया है। क्या बताया गया है कि अगर आपकी कोई बिजनेस और प्रोफेशन से प्रॉफिट है तो आपको इस हेड में टैक्स देना है।
आपको आपके बिजनेस से जुड़े हुए कोई बेनिफिट मिले, कोई परक्विजिट मिले तो भी इसी हेड में टैक्स देना है। आप फर्म के अंदर पार्टनर हैं और उस फर्म से आपको सैलरी, इंटरेस्ट, बोनस, कमीशन मिला तो भी आपके लिए इसी हेड में आपको टैक्स देना है। आप जो हैं कोई ट्रेड प्रोफेशनल या फिर अदर एसोसिएशन है और आपको कुछ इनकम मिली अपने मेंबर से तो भी इसी हेड में टैक्स देना है। इसके अलावा आपको कोई इनकम मिली, आपको कोई पैसे दिए गए कि आप बिजनेस ना करो और उसके बदले इतने पैसे ले लो। जैसे मान लीजिए मेरे पास कोई आता है, वो कहता है कि सर आप ना पढ़ाओ और ना पढ़ाने के लिए आप इतने पैसे मेरे से ले लो, तो, तो भी मुझे जो पैसे मिलेंगे वो इसी हेड में टैक्सेबल होंगे। एक्सपोर्टर को कोई एक्सपोर्ट इंसेंटिव मिले, आपकी कोई सट्टे की स्पेकुलेटिव इनकम हुई, वो भी इसी हेड में आपकी टैक्सेबल हो जाएगी। देखिए आप जो भी बिजनेस करके पैसे कमाएंगे उसे आपको इस हेड में टैक्सेबल करना है। बट अगेन बिजनेस करते हैं तो कुछ खर्चे भी होंगे, तो उन खर्चों की रिडक्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे आप जो बिल्डिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं उसका रेंट दे रहे हैं, उस पर कोई टैक्सेस दे रहे हैं, कोई रिपेयर करा रहे हैं, उसकी कोई इंश्योरेंस करा रहे हैं, उसका खर्चा अलाउड हो जाएगा। आप प्लांट मशीनरी फर्नीचर इस्तेमाल करते हैं, उसकी कोई रिपेयर कराते हैं, वो अलाउ हो जाएंगी। बट अगर वो कैपिटल नेचर की हैं तो वो कैपिटलाइज होंगी, तो वो आपको यहाँ पे एक्सपेंडिचर अलाउ नहीं होंगी। आपके जो भी फिक्स एसेट्स हैं उन पे आपको डेप्रिसिएशन अलाउ हो जाएगी। अगर आपको स्पेसिफाइड बिजनेस करते हैं, जैसे कोल्ड चेन फैसिलिटी वगैरह है आपकी, स्पेसिफाई किए गए हैं कुछ बिजनेसेस Income Tax लॉ के अंदर, अगर आप वो बिजनेसेस कर रहे हैं तो आपका जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसकी भी हंड्रेड परसेंट तक की आपको यहाँ पे डिडक्शन मिल जाएगी। आप इंडियन कंपनी है या फिर आप रेजिडेंट असेसी हैं जो कि कंपनी नहीं है, तो उस केस में आपने जो भी प्रिलिमिनरी खर्चा किया, देखिए धंधा शुरू करने के लिए कुछ प्रिलिमिनरी खर्चे भी करने पड़ते हैं, तो वो भी जो प्रिलिमिनरी खर्चे हैं वो भी आपको पांच इक्वल इंस्टॉलमेंट में यहाँ पे अलाउ हो जाएंगे एज एक्सपेंडिचर। तो जैसा आपको बताया कि जो भी आपके फिक्स एसेट्स हैं उन पे आपको डेप्रिसिएशन भी अलाउड होगी अंडर सेक्शन 32, बट ये डेप्रिसिएशन तभी अलाउड होगी अगर आप उस फिक्स्ड एसेट के ओनर हैं, जैसे आप फर्नीचर के ओनर हैं, आप उसे अपने बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं और पिछले साल आपने उसे इस्तेमाल भी किया। अगर मान लीजिए वो पैक ही पड़ा रहा, आपने इस्तेमाल नहीं किया तो डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगी। इस्तेमाल तो किया बट 180 दिन से कम इस्तेमाल किया तो केवल 50% ही आपको जो नॉर्मल डेप्रिसिएशन का रेट था उसका 50% ही आपको यहाँ पे अलाउ होगा। Income Tax के अंदर हम ब्लॉक ऑफ एसेट्स के बेसिस पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हैं, यानी कि जिन भी एसेट्स पे कॉमन रेट ऑफ डेप्रिसिएशन है उनको इकट्ठा कर देते हैं, उनका एक ब्लॉक बना लेते हैं और फिर उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं।
जैसे हमारे पास अलग अलग कैटेगरीज ऑफ एसेट हैं जिन पे अलग अलग रेट है, उनके अलग अलग ब्लॉक बना लेंगे। जैसे रेजिडेंशियल बिल्डिंग है उस पर पांच परसेंट डेप्रिसिएशन है, नॉन रेजिडेंशियल है तो दस परसेंट है, कंप्यूटर पे चालीस परसेंट है, प्लांट मशीनरी पे पंद्रह परसेंट है, मोटर व्हीकल अगर पर्सनल यूज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो पंद्रह परसेंट है, अगर कमर्शियल यूज के लिए कर रहे हैं तो तीस परसेंट है। हमारे इनटेंजिबल एसेट्स पे पच्चीस परसेंट डेप्रिसिएशन हमें अलाउड है। इसके अलावा हमारी सरकार ये भी चाहती है कि रिसर्च को और ज्यादा बढ़ावा दिया जाए। सरकार चाहती है कि आप सभी जेआरएफ लें और रिसर्च करें, और इसीलिए जो भी रिसर्च से जुड़ा हुआ खर्चा हो रहा है उसकी भी आपको एक्सपेंडिचर की रिडक्शन पूरी पूरी मिल जाती है, कई बार पूरी से ज्यादा भी मिल जाती है। तो अगर तो आपने साइंटिफिक रिसर्च आपके बिजनेस से जुड़ी है, आपने उस पर कोई रेवेन्यू एक्सपेंडिचर किया तो उसकी आपको हंड्रेड परसेंट रिडक्शन मिलेगी। अगर किसी रिसर्च एसोसिएशन जो है उसको आपने पेमेंट करी साइंटिफिक रिसर्च के लिए तो आपको फिलहाल तो वन फिफ्टी परसेंट मिल रही है, बट दो हज़ार बीस इक्कीस से हंड्रेड परसेंट ये हो जाएगी। किसी कंपनी को पेमेंट की साइंटिफिक रिसर्च के लिए हंड्रेड परसेंट रिडक्शन, किसी रिसर्च एसोसिएशन को सोशल साइंस या फिर स्टेटिस्टिकल रिसर्च के लिए दी हंड्रेड परसेंट, कैपिटल एक्सपेंडिचर किया साइंटिफिक रिसर्च के पर्पस के लिए एक्सेप्ट लैंड एक्विजिशन हंड्रेड परसेंट रिडक्शन मिलेगी। नेशनल लेबोरेटरी या फिर आईआईटी को पेमेंट करी फॉर साइंटिफिक रिसर्च तो वन फिफ्टी परसेंट है फिलहाल, बट अगेन ट्वेंटी ट्वेंटी वन से हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। किसी कंपनी ने जो कि बायोटेक्नोलॉजी के अंदर एंगेज्ड है कुछ एक्सपेंडिचर किया रिसर्च पे तो उसकी वन फिफ्टी परसेंट रिडक्शन मिल रही है, बट अगेन दो हज़ार बीस इक्कीस से ये भी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। तो फिलहाल केवल तीन हमारे पास हैं जिन पे वन फिफ्टी परसेंट मिल रही है और दो हज़ार बीस इक्कीस से सब पे ही हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। इसके अलावा कुछ बाकी रिडक्शंस भी हमें मिलती हैं, जैसे हमारे स्टॉक पे हमने इंश्योरेंस पॉलिसी करवाई और उसका प्रीमियम दिया तो उसका खर्चा हमें अलाउड हो जाएगा हमारे बिजनेस में। हमारे एम्प्लॉइज की हमने हेल्थ इंश्योरेंस ली बट उसके पैसे हमने कैश में नहीं दिए, कैश के अलावा किसी मोड से दिए, इलेक्ट्रॉनिक से दिए, किसी और मोड से दिए, तो उसकी भी रिडक्शन मिल जाएगी। आपने बिजनेस करने के लिए कोई लोन लिया, उस पर इंटरेस्ट पे किया, रिडक्शन मिल जाएगी। अगर वो इंटरेस्ट को आपने कैपिटलाइज किया, देखिए आपके बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का जुड़ा इंटरेस्ट था और आपने उसे बिल्डिंग में कैपिटलाइज कर दिया, तो उस पर बिल्डिंग की जो डेप्रिसिएशन है वो आपको मिलती रहेगी। बैड डेट्स जो हैं उनकी आपको रिडक्शन मिलेगी, पर तब मिलेगी अगर वो आपके बिजनेस से जुड़े हों और साथ ही साथ जो आप डिडक्शन यहाँ पे ले रहे हैं पहले आपने उसे इनकम भी कंसीडर किया हो। देखिए जिस चीज को आपने पहले इनकम कंसीडर किया अब वो आपकी बैड डेट हो गई तो आपको उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। और साथ ही साथ हमारी जो भी कंपनी एसएससी है उन्होंने कोई फैमिली प्लानिंग से जुड़ा हुआ कैपिटल नेचर का खर्चा किया तो उसके भी पांच इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में उन्हें यहां पे डिडक्शन मिल जाती है।
इसके अलावा भी बहुत सारी डिडक्शंस होती हैं, बहुत सारे खर्चे होते हैं बिजनेसेस के जो कि स्पेसिफिकली यहाँ पे मेंशन नहीं है, तो उसके लिए एक जनरल सेक्शन दे दिया, सेक्शन 37(1। तो कहा कि अगर आपका कोई भी खर्चा है जो कि आपके धंधे से जुड़ा है, बिजनेस से जुड़ा है, बट वो कैपिटल नेचर का नहीं है, आपके पर्सनल एक्सपेंडिचर नहीं है, आपने उसे Previous year में इनकर किया और इलीगल से कोई एक्सपेंडिचर नहीं है, आपने कोई लॉ तोड़ा और उसके लिए आपको कोई पेनल्टी देनी पड़ी, ऐसा कोई एक्सपेंडिचर नहीं है, तो उसकी भी आपको डिडक्शन हम यहाँ पे दे देंगे। तो बाकी कोई भी खर्चा बचा और आपके बिजनेस से जुड़ा है तो भी आपको यहाँ पे उसकी डिडक्शन दे दी जाएगी। बट साथ ही साथ यहाँ पे बताया गया कि अगर आपने कोई लोन लेने में, डिबेंचर इशू करने में एक्सपेंडिचर किया, उसकी डिडक्शन तो आपको दे देंगे, बट अगर आपने कोई शेयर इशू करने पे खर्चा किया तो आपका वो कैपिटल नेचर का हो जाएगा, क्योंकि शेयर तो आपके सालों साल पूरे लंबे समय तक जब तक आपकी कंपनी है तब तक आपके साथ रहने हैं, तो ये कैपिटल नेचर का हो जाएगा, तो इसकी डिडक्शन आपको नहीं मिलेगी। और साथ ही साथ आप सभी जानते हैं कि जो भी बड़ी कंपनीज हैं उनको कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का खर्चा भी करना पड़ता है, तो ऐसे खर्चे की डिडक्शन वो नहीं ले सकते, क्योंकि कहा गया कि माना जाएगा कि वो बिजनेस और प्रोफेशन से जुड़ा हुआ नहीं है। अगर आपने अपनी कंपनी की इनकॉर्पोरेशन कराई या फिर कुछ कैपिटल में चेंज करवाया और उसके लिए कोई रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज को पैसे दिए, कोई फीस पे करी, तो उसकी डिडक्शन भी आपको यहाँ पे अलाउड नहीं है। इसके अलावा कुछ और भी डिसअलाउंसेस हैं हमारी, जैसे आपने इंडिया से बाहर कोई पेमेंट करी, आपने इंडिया से बाहर interest, royalty, fee for technical service या फिर ऐसे किसी खर्चे की पेमेंट करी जो कि इंडिया में टैक्सेबल था और आपने उस पर टीडीएस नहीं काटा, तो आपको उस खर्चे की डिडक्शन यहां पे नहीं मिलेगी। आपने इंडिया के अंदर ही पेमेंट करी और उस पर टीडीएस नहीं काटा, तो उसके अंदर कहा गया कि आपको खर्चा अलाउड तो हो जाएगा, बट आपको केवल 70% खर्चा ही अलाउ होगा, 30% खर्चा जो है वो आपका डिसअलाउ हो जाएगा। जब आप टीडीएस काट के जमा करा देंगे तो बाकी का खर्चा आपको अलाउ हो जाएगा। आपने अपने रिश्तेदार को कोई पेमेंट करी, देखिए आपने जो है अपने रिश्तेदार को अपना एम्प्लॉय दिखा दिया और उसको सैलरी दे दी। अब सैलरी जो नॉर्मली उसकी बनती थी वो बनती थी दस हजार रुपए और आपने यहाँ पे दिखा दी पचास हजार रुपए। तो आपने अपने कोई रिलेटिव को पेमेंट करी और वो पेमेंट आपकी ज्यादा है, एक्सेसिव है, अनरीजनेबल है, तो भी आपका जो भी डिफरेंस है यहाँ पे वो भी आपका जो है डिसअलाउ हो जाएगा, उसकी डिडक्शन नहीं मिलेगी। दस हजार की मिलेगी, चालीस हजार की नहीं मिलेगी। इसके अलावा आप जो भी बिजनेस से जुड़ा हुआ खर्चा कर रहे हैं अपना और दस हजार से ज्यादा खर्चा कर रहे हैं तो आपको उसकी कैश पेमेंट नहीं करनी। देखिए आपने जैसे मान लीजिए बिजनेस के लिए कोई मोबाइल फोन खरीदा और उसकी पेमेंट आपकी दस हजार रुपए से ज्यादा बन रही है, तो आपको उसकी पेमेंट कैश में नहीं करनी, आपको उसकी चेक से या फिर अकाउंट से या फिर बैंक ड्राफ्ट से ऐसे उसकी पेमेंट आपको करनी है, कैश से नहीं करनी। अगर कैश से करेंगे तो उसका खर्चा आपको यहाँ पे अलाउ नहीं किया जाएगा।
दस हजार की जगह अगर हम ट्रांसपोर्टर के केस की बात करें तो ये लिमिट बढ़ा के पैंतीस हजार कर दी गई है, क्योंकि ट्रांसपोर्टर जो है उन्हें कैश में काफी खर्चे करने पड़ जाते हैं। और साथ ही साथ कुछ खर्चे ऐसे भी हैं जो कि आपको पेमेंट बेसिस पर अलाउ होंगे। आपने खर्चे अपनी किताबों में ड्यू कर लिए बट आपने अपनी रिटर्न की डेट तक उन्हें पे नहीं किया तो आपको अलाउ नहीं होंगे। जैसे आपको कोई टैक्स, ड्यूटी, सेस और फी पे करना था, आपको अपने एम्प्लॉइज को बोनस और कमीशन देनी थी, आपने इंटरेस्ट पे करना था बैंक्स को, आपने अपने एम्प्लॉइज को लीव इनकैशमेंट या फिर उनके लिए प्रोविडेंट फंड में पैसा कंट्रीब्यूट करना था, आपने रेलवे से कोई एसेट्स इस्तेमाल किए और उसका कोई खर्चा पे करना था, तो अगर वो खर्चा आपने अपनी रिटर्न की डेट तक पे नहीं किया तो आपको उसकी डिडक्शन नहीं मिलेगी। अगर आपने अगले साल पे किया तो फिर आप उसकी डिडक्शन अगले साल ही लेना। तो ऐसे खर्चों को अगर आपने क्लेम करना है तो जरूरी है कि आप रिटर्न भरने से पहले पहले उनकी पेमेंट कर दें। इसके बाद है remuneration to the partners of the firm. तो आपकी माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म है जो कि बिजनेस कर रही है और उसके कुछ यहाँ पे क्या है, पार्टनर हैं। अब इन पार्टनर्स को क्या मिल रही है, फर्म से रेम्यूनरेशन मिल रही है, सैलरी मिल रही है, इंटरेस्ट मिल रहा है, तो उसका कैसे हम ट्रीटमेंट करेंगे। तो अगर बात करें सैलरी या फिर रेम्यूनरेशन की, तो उसकी रिडक्शन हमारी जो फर्म को कैसे मिलेगी। देखिए फर्म ने हमारे पार्टनर्स को सैलरी दी, तो अगर वो सैलरी आपकी पार्टनरशिप डीड द्वारा ऑथराइज्ड है और ऐसे पार्टनर्स को दी जा रही है जो कि वर्किंग पार्टनर हैं, जो कि फर्म में असल में काम करते हैं और साथ ही साथ इन परमिसिबल लिमिट्स को एक्सीड नहीं करती, तो आपकी फर्म को डिडक्शन मिल जाएगी। लिमिट्स क्या है यहां पर, अगर फर्म के बुक प्रॉफिट तीन लाख तक है तो डेढ़ लाख या फिर नब्बे percent of the book profit whichever is higher. तीन लाख से ऊपर के जो प्रॉफिट है उनका साठ परसेंट जो है उतनी सैलरी दे सकते हैं। अगर इतनी सैलरी इस लिमिट्स में दी, इन कंडीशंस को पूरा किया तो फर्म को अलाउ हो जाएगी और पार्टनर्स की ये बिजनेस इनकम मान ली जाएगी। अगर हमने इससे ज्यादा सैलरी दे दी तो हमारी सैलरी फर्म को डिसअलाउ हो जाएगी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, हम, हमने अपने पार्टनर्स की कैपिटल पे इंटरेस्ट पे किया, इंटरेस्ट चाहे वर्किंग पार्टनर को पे किया, नॉन वर्किंग पार्टनर को पे किया, कोई दिक्कत नहीं है, बट बारह परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर बारह परसेंट से ज्यादा पे किया तो आपका जो रिमेनिंग है वो डिसअलाउ हो जाएगा। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। चलिए जी, तो आते हैं हमारे अगले हेड ऑफ इनकम पे, जो कि है income under the head capital gain. तो सेक्शन 46 कहता है अगर आपने कोई कैपिटल एसेट ट्रांसफर किया, आपके पास कोई प्रॉपर्टी है, आपने उसे ट्रांसफर किया, तो उस पे जो आपको गेन हुआ वो आपका कैपिटल गेन माना जाएगा।
बट यहाँ पे कैपिटल गेन आपका केवल कैपिटल एसेट्स पे ही लगेगा। कैपिटल एसेट्स क्या है ये जानना भी जरूरी है। तो सेक्शन 2 सबसेक्शन 14 में कहा गया कि जो भी प्रॉपर्टी हमारे असेसी के पास है, चाहे बिजनेस से जुड़ी है या फिर नहीं जुड़ी है, वो हमारे कैपिटल एसेट के अंदर आ जाएगी। बट कुछ चीजें कैपिटल एसेट नहीं है, जैसे आपके बिजनेस के अंदर जो स्टॉक पड़ा है वो कैपिटल एसेट नहीं है। आपकी जो भी पर्सनल बिलोंगिंग्स हैं, आपके जो भी कपड़े वगैरह हैं, वो कैपिटल एसेट नहीं है। बट आपकी कोई ज्वेलरी है, आपके पास कोई पेंटिंग है, कोई आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन है, कोई गोल्ड वगैरह है, तो वो आपका कैपिटल एसेट बन जाएगा। आपकी कोई एग्रीकल्चरल लैंड है रूरल एरिया के अंदर, तो वो भी कैपिटल एसेट आपकी नहीं है। इसके अलावा कुछ बॉन्ड्स वगैरह की भी आपको यहाँ पे एग्जम्पशन दे रखी है। तो कैपिटल एसेट को ट्रांसफर किया तभी आपका कैपिटल गेन अराइज होगा। अब कैपिटल गेन पे कितना टैक्स लगेगा ये डिपेंड करता है कि क्या वो गेन लॉन्ग टर्म है या फिर वो गेन शॉर्ट टर्म है। हम डिटरमाइन कैसे करेंगे कि गेन लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है? पीरियड ऑफ होल्डिंग के बेसिस पर डिटरमाइन करेंगे। अगर आपने किसी एसेट को अपने पास 36 महीने रख के फिर बेचा तो लॉन्ग टर्म है, अगर 36 महीने से पहले ही बेच दिया तो आपका वो शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट बन जाएगा। ये 36 महीने वाला जो क्राइटेरिया है इसे घटाकर 24 महीने कर दिया गया है in the case of immovable property, यानी कि लैंड बिल्डिंग वाली जो केस है उसके अंदर 24 महीने कर दिया गया है फ्रॉम 2017-18। तो अगर आपने कोई बिल्डिंग बेची है तो अगर 24 महीने से ज्यादा रख के बेची है तो आपके लिए लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बन जाएगी। इसके अलावा कुछ ऐसे एसेट्स भी हैं जिनको अगर 12 महीने से ज्यादा रखा तो लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट मान लिया जाता है। जैसे कोई शेयर्स हैं रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज पे जो कि लिस्टेड है, कोई इक्विटी म्यूचुअल फंड के यूनिट्स हैं या फिर जीरो कूपन बॉन्ड है, उनके लिए हमारा पीरियड ऑफ होल्डिंग जो है वो 36 महीने के बजाय 12 महीने देखा जाता है। 12 महीने से ज्यादा इक्विटी शेयर्स हमने अपने पास रखे जो कि लिस्टेड हैं स्टॉक एक्सचेंज पे, वो हमारे लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट बन जाएंगे। चलिए तो बात करें कि इस कैपिटल गेन को हमें कंप्यूट कैसे करना है। तो short term capital gain, long term capital gain. Short term capital gain को कैसे कंप्यूट करना है? जो भी आपको पैसे मिले कैपिटल एसेट को ट्रांसफर करने पे, लेस क्या क्या करेंगे, कोई खर्चा हुआ ट्रांसफर पे उसे लेस करेंगे, कैपिटल एसेट को एक्वायर करने का खर्चा, उसमें कोई इंप्रूवमेंट करने का खर्चा, उसे घटा देंगे, और उसमें से कोई एग्जम्पशन आपको मिलनी है उसे घटा देंगे, जो बैलेंस बनेगा वो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या फिर लॉस बन जाएगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और लॉस की भी कंप्यूटेशन ऐसे ही है, बट यहाँ पे कॉस्ट की जगह इंडेक्स्ड कॉस्ट कंसीडर की जाती है, कॉस्ट की जगह इंडेक्स कॉस्ट कंसीडर की जाती है। तो जैसे मान लीजिए अगर आपने कोई प्रॉपर्टी है वो आपने खरीदी थी 2001 के अंदर, मान लीजिए आपने उसे अप्रैल 2001 के अंदर खरीदा था, कितने का खरीदा था आपने उसे? 1 लाख का खरीदा था।
और अब 2019-20 के अंदर आप उसे जो है वो बेच रहे हैं, एक लाख का खरीदा था, तीन लाख का आप उसे यहाँ पे बेच रहे हैं। तो कहा गया कि आपका कैपिटल गेन यहाँ पे दो लाख रुपए नहीं होगा। इस केस में क्योंकि ये लॉन्ग टर्म है, हम इसकी इंडेक्सेशन करेंगे, इस एक लाख की आज की वैल्यू निकालेंगे और फिर हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकलेगा। अब इसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे, उसके लिए हमें कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन इंडेक्स के नंबर चाहिए होंगे, सीआईआई नंबर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। तो इस एक लाख को हम मल्टीप्लाई करेंगे जिस साल में बेच रहे हैं उसके सीआईआई नंबर से, जैसे कि 289 है, और डिवाइड करेंगे जिस साल में खरीदा था उसके सीआईआई नंबर से जो कि 100 है। तो ये एक लाख हमारा टू लाख एटी नाइन थाउजेंड बन जाएगा। इसकी आज की वैल्यू two lakh eighty nine thousand निकल कर आएगी और केवल ग्यारह हजार ही हमारा यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बनेगा। और साथ ही साथ हमें यहाँ पे एक ऑप्शन भी दी गई, अगर आपने कोई एसेट एक अप्रैल 2001 से पहले खरीदा था तो आप उसकी एक अप्रैल 2001 की फेयर मार्केट वैल्यू कंसीडर करके भी उस पे यहाँ पे अपना टैक्स की कंप्यूटेशन कर सकते हैं, इंडेक्सेशन कर सकते हैं। चलिए, तो माय डियर फ्रेंड्स, अक्सर जो भी हमारे कैपिटल गेन का अमाउंट होता है वो ज्यादा निकल कर आता है, प्रॉपर्टी वगैरह बेचते हैं ज्यादा गेन होता है और ज्यादा टैक्स देना पड़ता है, इसलिए सरकार ने कुछ एग्जम्पशंस भी हमें दे रखी हैं सेक्शन 54 से 54 एफ के अंदर। तो सेक्शन 54 में कहा गया अगर आपको इंडिविजुअल एचयूएफ है जिसने long term capital asset residential house की फॉर्म में बेचा हो और उसे बेच के उसने एक और घर खरीदा हो इंडिया के अंदर विद इन वन ईयर बिफोर और two years after the transfer, या फिर within three years of transfer उसने एक नया घर कंस्ट्रक्ट कर लिया हो, तो उसने जो भी कैपिटल गेन नए घर पे लगा दिया, जो भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ था वो उसे नए घर पे लगा दिया, तो उसका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन यहाँ पे एग्जेम्प्ट हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे एक रिलैक्सेशन जो दी गई वो ये दी गई है रिसेंटली कि एक की जगह अगर आपका कैपिटल गेन दो करोड़ तक है तो आप एक की जगह दो घरों में भी वो पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा सेक्शन 54 बी के अंदर बताया गया अगर आपको इंडिविजुअल एचयूएफ है जिन्होंने अर्बन एग्रीकल्चर लैंड ट्रांसफर की है, देखिए रूरल एग्रीकल्चर लैंड तो कैपिटल एसेट ही नहीं है तो कैपिटल गेन का सवाल ही नहीं होता। अर्बन एग्रीकल्चर लैंड ट्रांसफर की है, चाहे शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट हो चाहे लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट हो, और आप उसे एग्रीकल्चरल पर्पसेस के लिए पिछले दो सालों में इस्तेमाल कर रहे थे और इस लैंड को बेच के आपने एक और एग्रीकल्चरल लैंड खरीद ली within two years after the date of transfer, तो जो नई लैंड आपने खरीदी उसकी आपको एग्जम्पशन यहाँ पे मिल जाएगी। जो कैपिटल गेन आपने नई लैंड में लगा दिया उसकी एग्जम्पशन आपको मिल जाएगी। नई लैंड चाहे रूरल एरिया में खरीदो चाहे अर्बन एरिया में खरीदो। सेक्शन 54 डी में बताया गया अगर आप इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है जिसकी लैंड और बिल्डिंग जो है कंपल्सरीली एक्वायर हो गई, आप पिछले दो सालों से उसका इस्तेमाल कर रहे थे, आप कंपल्सरीली एक्वायर हुई तो आपने कहीं और लैंड और बिल्डिंग खरीदी, तो जो कैपिटल गेन आपने कहीं और लैंड और बिल्डिंग खरीदने में लगा दिया, तीन सालों के अंदर आपको खरीदना था, आपने खरीद लिया, तो वो कैपिटल गेन आपका एग्जाम्प्ट हो जाएगा।
इसके बाद है सेक्शन 54 EC। तो my dear friends, कुछ साल पहले तक सेक्शन 54 EC जो है आपका सभी कैपिटल गेन्स पे अप्लाई करता था, सभी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे अप्लाई करता था। बट आज की डेट में ये केवल लैंड और बिल्डिंग या फिर दोनों पे ही अप्लाई करता है, यानी कि इमूवेबल प्रॉपर्टी पे ही अप्लाई करता है, बाकियों पे अप्लाई ये नहीं करता। तो कहा गया कि अगर आपने ऐसी प्रॉपर्टी कोई बेची और बेच के आपने पैसा जो है यहाँ पे छह महीने के अंदर अंदर अपने नहाई के एनएचएआई के बॉन्ड्स खरीद लिए या फिर आरईसीएल के बॉन्ड्स खरीद लिए जिनका पांच साल का लॉक इन पीरियड है, अगर आपने ऐसा कर लिया तो आपका जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था वो यहाँ पे एग्जेम्प्ट हो जाएगा। बट यहाँ पे आपको जो मैक्सिमम डिडक्शन मिलेगी वो 50 लाख तक ही मिलेगी, 50 लाख से ऊपर की डिडक्शन आप नहीं ले सकते। और 50 लाख की जो लिमिट है ये आपकी इस साल की भी है और अगले साल की भी है, तो दो सालों की मिला के 50 लाख की लिमिट आपको यहाँ पे दे रखी है। सेक्शन 54F के अंदर आपने, आप इंडिविजुअल एचयूएफ हैं, आपने long term capital asset transfer किया other than residential house, residential house 54 में कवर था, other than residential house transfer किया तो 54F में कवर्ड है, और बेच के आपने इंडिया में एक रेजिडेंशियल हाउस यहाँ पे खरीद लिया। तो यहाँ पे बताया गया कि अगर आपने एक साल में खरीद लिया विद इन वन ईयर बिफोर और टू इयर्स आफ्टर या फिर तीन सालों में कंस्ट्रक्शन कर ली, तो जो भी आपको कैपिटल गेन हुआ था उसकी एग्जम्पशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और एग्जम्पशन यहाँ पे कैपिटल गेन की पूरी पूरी नहीं मिलेगी, आपको एग्जम्पशन यहाँ पे केवल प्रोपोर्शनेट ही मिलेगी। तो जैसे my dear friends, अगर मान लीजिए हमने यहाँ पे पचास लाख की हमारी प्रॉपर्टी बेची, उस पर दस लाख का कैपिटल गेन हुआ, और आपने नई प्रॉपर्टी जो है वो मान लीजिए यहाँ पे पच्चीस लाख की खरीदी, तो आपने पचास लाख रुपए जो आपको मिले थे उसमें से पच्चीस लाख ही लगाए, तो आपको दस लाख की एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, आपको आधी ही एग्जम्पशन मिलेगी। आपने आधे पैसे लगाए तो आपको आधी ही एग्जम्पशन मिलेगी, आपको प्रोपोर्शनेट ही पांच लाख ही यहाँ पे एग्जम्पशन मिलेगी। और कंडीशन यहाँ पे ये है कि on the date of transfer आपके पास एक से ज्यादा रेजिडेंशियल हाउस यहाँ पे नहीं होना चाहिए, तो ये कंडीशन भी आपको यहाँ पे पूरी करनी है। चलिए तो my dear friends बढ़ते हैं अगले सोर्स ऑफ इनकम पे, जो कि है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज। तो जो इनकम हमारी बाकी किसी हेड में टैक्सेबल नहीं हो पाई, उन पे जो टैक्स लगता है वो income from other sources head में लग जाता है। सेक्शन 56 चार्जिंग सेक्शन है और कुछ इनकम जो कि बताई गई हैं इस हेड में टैक्सेबल होंगी। सबसे पहली तो है डिविडेंड इनकम। देखिए जो डिविडेंड इनकम है अगर आपको डोमेस्टिक कंपनी से मिलती है, देखिए डोमेस्टिक कंपनी से जो डिविडेंड हमें मिला, डोमेस्टिक कंपनी डिविडेंड देने से पहले उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देती है, और क्योंकि टैक्स पहले ही उस पर दे दिया गया तो हमारे हाथों में वो एग्जेम्प्ट हो जाता है। बट अब सरकार ने ये प्रोविजन बनाया कि अगर किसी को 10 लाख रुपए से ज्यादा की डिविडेंड इनकम है तो उसे उस पर टैक्स देना पड़ जाएगा। तो ऐसा प्रोविजन सरकार ने बनाया है। अगर डोमेस्टिक कंपनी के अलावा आपको कहीं से डिविडेंड वगैरह मिला है तो फिर तो आपको पूरा टैक्स ही देना पड़ जाएगा, जो भी इनकम मिली आपको उस पर टैक्स देना पड़ जाएगा अदर सोर्सेज हेड के अंदर।
इसके अलावा आपकी कोई लॉटरी लगी, आपने कोई पजल कंपटीशन जीता, आपने कोई रेस जीती तो आपको कुछ पैसे मिले, अदर सोर्सेज में टैक्सेबल है। आपने कोई इन्वेस्टमेंट की थी, डिबेंचर्स खरीदे थे, उस पर इंटरेस्ट मिला, अदर सोर्सेज में टैक्सेबल है। आपने कोई मशीनरी, प्लांट, फर्नीचर रेंट पे दी थी, अभी हाउस प्रॉपर्टी हेड में तो टैक्सेबल हो नहीं सकती, अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होंगी। आपने कोई एग्रीकल्चर इनकम कमाई जो कि ऐसी लैंड से है जो कि इंडिया से बाहर है। देखिए इंडिया के अंदर लैंड होती तो एग्रीकल्चर इनकम के अंदर आ जाती सेक्शन 10 के अंदर, बट इंडिया से बाहर है तो वो टैक्सेबल होगी अदर सोर्सेज में। इनकम फ्रॉम सबलेटिंग, अगर आप अपनी प्रॉपर्टी लेट करते हैं, हाउस प्रॉपर्टी इनकम है, आपका किराएदार उसे फर्दर आगे किराए पे चढ़ा देता है, उसकी हाउस प्रॉपर्टी इनकम नहीं है, उसकी सबलेटिंग की इनकम है, अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगी। और अगर आपका कोई प्लॉट ऑफ लैंड है, उस पर कोई बिल्डिंग नहीं है, उसकी भी अगर आपकी कोई रेंटल इनकम है तो अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगी। इसके अलावा एमपी एमएलए को जो सैलरी मिलती है, सैलरी नहीं मानते उसे, हम उसे अदर सोर्सेज में टैक्सेबल करते हैं। हमारे जो भी फैमिली मेंबर्स हैं किसी डिसीज्ड पर्सन के, जिन्हें फैमिली पेंशन मिल रही है, देखिए जो फैमिली पेंशन उन्हें मिल रही है वो सैलरी में टैक्सेबल नहीं होगी, वो अदर सोर्सेज में टैक्सेबल होगी। और साथ ही उन्हें यहाँ पे पंद्रह हजार या फिर one third of the pension की डिडक्शन भी मिल जाएगी। तो यहाँ पे उन्हें स्टैंडर्ड डिडक्शन भी यहाँ पे मिलती है, इनमें से जो भी कम है उसकी डिडक्शन उन्हें यहाँ पे मिल जाती है। Interest on compensation, enhanced compensation, आपकी प्रॉपर्टी एक्वायर हो गई, उस पर आपको कंपनसेशन मिली और कंपनसेशन देरी से मिलने की वजह से आपको कुछ ब्याज भी मिला, तो जो ब्याज की इनकम होगी वो अदर सोर्सेज में टैक्सेबल हो जाएगी। देखिए अदर सोर्सेज में जो भी आपकी बाकी इनकम्स हैं वो एक तरफ हैं, और जो भी आपकी कैजुअल इनकम है, जैसे लॉटरी जीतने पे इनकम है, क्रॉसवर्ड पजल जीतने पे इनकम है, रेस जीतने पे इनकम है, बेटिंग गैबलिंग की कोई इनकम है, तो ये सारी इनकम जो है ये आपकी कैजुअल इनकम है। ऐसी कैजुअल इनकम पे आपका जो टैक्स लगता है वो फ्लैट थर्टी परसेंट पे टैक्स लगता है, प्लस सरचार्ज और प्लस सेस अलग से अगर लग रहा है आपके केस में तो वो भी लग सकता है। तो इन पे कोई स्लैब रेट अप्लाई नहीं हो रहे, इन पे फ्लैट तीस परसेंट टैक्स आपको देना ही पड़ेगा। और साथ ही इनमें से आपको कोई एटी सी से एटी यू की रिडक्शन भी नहीं मिलती, इनमें से आपको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। आपने एल आई सी कराई, पीपीएफ कराया, उसकी कोई डिडक्शन आपको कैजुअल इनकम से नहीं मिलेगी। चलिए इसके बाद हमारे पास है टैक्सेबिलिटी ऑफ गिफ्ट। तो अगर आपको कोई गिफ्ट मिल रहे हैं तो वो भी आपके लिए टैक्सेबल हो जाते हैं income under the head other sources में, अगर कुछ कंडीशंस यहाँ पे पूरी हो रही हैं। तो जैसे अगर आपके दोस्त ने आपको एक लाख रुपए कैश गिफ्ट दिया तो वो आपके हैंड में टैक्सेबल होगा। क्यों होगा? क्योंकि कहा गया कि अगर आपको कुछ पैसे मिलते हैं बिना किसी कंसिडरेशन के जिनकी वैल्यू पचास हजार से ज्यादा है, वो आपके हाथों में टैक्सेबल हो जाएंगे।
अगर पैसे नहीं दिए, आपको कोई प्रॉपर्टी के फॉर्म में गिफ्ट दिया, मान लीजिए उसने आपके नाम पे कोई लैंड करवा दी, एक लाख रुपए की वो लैंड है और आपके नाम पे उसने फ्रीली वो करवा दी है, आपको गिफ्ट कर दी है, तो इस केस में क्योंकि जो हमारी लैंड की वैल्यू है वो पचास हजार रुपए से ज्यादा है तो वो आपके लिए गिफ्ट माना जाएगा। या फिर वो एक लाख रुपए की लैंड आपको उसने दस हजार में दे दी होती तो जो डिफरेंस है उनका वो पचास हजार से ज्यादा है, इसीलिए फिर भी आपको वो उस पर टैक्स देना पड़ जाता। नब्बे हजार आपकी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज मान ली जाती। अगर कोई मूवेबल प्रॉपर्टी का गिफ्ट दे देता, मूवेबल प्रॉपर्टी कैसे, कोई शेयर्स, कोई सिक्योरिटी, कोई ज्वेलरी, कोई पेंटिंग, कोई गोल्ड, कुछ उसने दे दिया आपको जिसकी वैल्यू पचास हजार रुपए से ज्यादा है, अगेन आपके हाथों में टैक्सेबल होगी। अगर पचास हजार से कम है तो नहीं होगी। तो पचास हजार तक की लिमिट दे रखी है गिफ्ट्स के केस में। और साथ ही यह भी बता रखा है कि अगर आपको कोई गिफ्ट मिला अपने रिलेटिव से, अपने रिश्तेदार से, अपने भाई बहन, अपने मम्मी पापा से, रिलेटिव की पूरी डेफिनेशन दे रखी है, अगर उनसे गिफ्ट मिला तो आपके लिए वो एग्जेम्प्ट माना जाएगा। आपकी शादी पे आपको गिफ्ट मिला, मैरिज पे मिला, एग्जेम्प्ट माना जाएगा। विल या फिर इनहेरिटेंस के अंदर आपको कुछ प्रॉपर्टी इनहेरिट आपने कर ली तो वो भी आपके लिए यहाँ पे एग्जेम्प्ट मानी जाएगी। तो ये थी हमारे गिफ्ट्स की बात। चलिए माय डियर फ्रेंड्स, तो ये थी हमारी हेड्स ऑफ इनकम की बात। तो पांचों हेड ऑफ इनकम हमने डिस्कस किए। अब इन पांचों हेड की इनकम को जोड़ेंगे तो हमारी ग्रॉस टोटल इनकम निकलेगी। इसमें से हम अपनी डिडक्शंस घटाएंगे तो हमारी टैक्सेबल इनकम निकलेगी। तो आइए बात करते हैं डिडक्शंस की। सबसे पहली डिडक्शन जो कि सबसे इंपॉर्टेंट मानी जाती है वो है सेक्शन 80C की डिडक्शन, जिसके अंदर हमारे इंडिविजुअल एचयूएफ इन्वेस्टमेंट करके 1.5 लाख तक की डिडक्शन ले सकते हैं। तो आपको कब डिडक्शन मिलेगी? अगर आप एलआईसी पॉलिसी लेते हैं, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं, उसका प्रीमियम देते हैं, अपनी लाइफ पे हो, आपके स्पाउस की लाइफ पे हो, आपके चाइल्ड की लाइफ पे हो, किसी भी लाइफ पे हो, आप जो है उसके प्रीमियम की डिडक्शन इसमें ले सकते हैं। आप प्रोविडेंट फंड में पैसे डाल रहे हैं, मिल जाएगी डिडक्शन आपको, रिकॉग्नाइज होगा या फिर पब्लिक प्रोविडेंट फंड होगा। सुकन्या समृद्धि अकाउंट खुलाया आपने अपनी गर्ल चाइल्ड का, उसमें पैसे डाले, डिडक्शन मिल जाएगी। आपने notified unit linked insurance plan of the LIC mutual fund खरीदा, डिडक्शन मिल जाएगी। आपने अपने बच्चों की स्कूल और कॉलेज की ट्यूशन फीस जमा करवाई, अप टू दो बच्चों की जमा कराई, आपको उसकी डिडक्शन मिलेगी। आपकी कोई हाउस प्रॉपर्टी थी, आपने उसके ऊपर कोई लोन लिया हुआ था या फिर उसकी कोई इंस्टॉलमेंट आपने पे करनी थी, उसके प्रिंसिपल अमाउंट की भी आपको यहाँ पे डिडक्शन मिल जाएगी। आपने एक कोई टैक्स सेवर एफडीआर करा दी जिसकी पांच साल से ज्यादा की लाइफ है, लॉक इन पीरियड है पांच साल का, उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। आपने सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में पैसे डाले, उसकी डिडक्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी।
इसके अलावा कुछ और रिडक्शंस हैं हमारे पास, जैसे सेक्शन 80D के अंदर मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पे किया, हमने कोई मेडिकल इंश्योरेंस ली, उस पर प्रीमियम पे किया by any mode other than cash, तो उसकी भी रिडक्शन हमें मिल जाएगी। कितनी रिडक्शन मिलेगी? देखिए, अपने लिए, स्पाउस के लिए और डिपेंडेंट बच्चों के लिए पच्चीस हजार की लिमिट है। अगर सीनियर सिटीजन है हम तो पचास हजार की लिमिट हो जाएगी। अपने पेरेंट्स के लिए अलग से पच्चीस हजार या फिर सीनियर सिटीजन है तो पचास हजार की लिमिट दे रखी है। इसी लिमिट के अंदर आप पांच हजार प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप की भी रिडक्शन ले सकते हैं और प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप का खर्चा आप किसी भी मोड में कर सकते हैं इंक्लूडिंग कैश। इसके बाद है सेक्शन 80DD। अगर आपके ऊपर कोई डिपेंडेंट है जो कि डिसेबल्ड है तो उसके मेडिकल ट्रीटमेंट का आप खर्चा कर रहे हैं, पचहत्तर हजार की रिडक्शन मिल जाएगी। अगर सिवियर डिसेबिलिटी है, बहुत ज्यादा डिसेबिलिटी है, तो एक लाख पच्चीस हजार की रिडक्शन मिल जाएगी। 80DDB के अंदर बताया गया, 80DDB के अंदर अगर आप कोई स्पेसिफाइड डिजीजेस जो कि यहाँ पे स्पेसिफाई की गई हैं उनके लिए मेडिकल ट्रीटमेंट का खर्चा करते हो तो चालीस हजार तक की रिडक्शन मिलेगी। सीनियर सिटीजन के लिए एक लाख तक की रिडक्शन मिलेगी। 80 के अंदर आपने लोन लिया एजुकेशन के लिए, उस लोन के इंटरेस्ट की रिडक्शन मिलेगी। 80EE के अंदर आपका हाउस प्रॉपर्टी का कुछ इंटरेस्ट है तो कुछ स्पेसिफिक कंडीशंस पूरे करने पे यहाँ पे आपको रिडक्शन मिलती है। 80G के अंदर अगर आप डोनेशन देते हैं, डोनेशन की आपको रिडक्शन मिलती है। देखिए इसके प्रोविजंस बहुत ज्यादा हैं 80G के, उनको अलग से भी एक बार देख लेते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, 80G के अंदर बताया गया कि कुछ केसेस में आपको 100% रिडक्शन मिल जाएगी, जैसे प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फंड है, नेशनल चिल्ड्रन फंड है, स्वच्छ भारत कोष है, नेशनल डिफेंस फंड है। इसमें अगर आपने पैसे डाले, जितना पैसा डाला 100% रिडक्शन मिलेगी। बट अगर आप किसी और फंड्स में डाल रहे हैं, जैसे ड्राउट रिलीफ फंड है, जवाहरलाल नेहरू मेमोरियल फंड है, इंदिरा गांधी मेमोरियल फंड है, राजीव गांधी फाउंडेशन है, इनके अंदर पैसा डाल रहे हैं तो माय डियर फ्रेंड्स केवल 50% ही रिडक्शन आपको यहाँ पे मिलेगी। इसके अलावा दो और हमारे पास केसेस हैं, यहाँ पे आपको 100% और 50,000 मिलती है सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट। तो क्वालिफाइंग लिमिट बताई गई है कि आप जो है अपनी इनकम जो ग्रोस टोटल इनकम निकालिए उसमें से अपनी डिडक्शंस माइनस कर दीजिए एक्सेप्ट 80G, अपना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 111 A, long term capital gain 112 और 112 ए वाला वो भी घटा दीजिए। उसके बाद जो इनकम आई उसका 10% कर दीजिए, वो आपकी क्वालिफाइंग लिमिट हो गई। इस लिमिट के अंदर आपको रिडक्शन मिलेगी, 100% रिडक्शन मिलेगी अगर फैमिली प्लानिंग के लिए डोनेशन दे रहे हैं। अदर केसेस के लिए दे रहे हैं आप तो यहाँ पे 50% रिडक्शन आप ले सकते हैं सब्जेक्ट टू क्वालिफाइंग लिमिट। और साथ ही बताया गया कि आप अगर कैश में डोनेशन दे रहे हैं, 2000 से ज्यादा दे रहे हैं, तो उसकी रिडक्शन आपको नहीं मिलेगी। कैश में केवल आप 2000 तक की ही डोनेशन यहाँ पे दे सकते हैं, उससे ज्यादा देंगे तो डिडक्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी।
इसके अलावा कुछ और रिडक्शंस भी हैं हमारे पास, जैसे सेक्शन 80 जीजी के अंदर अगर कोई इंडिविजुअल है जिनको हाउस रेंट अलाउंस नहीं मिलता, एचआरए नहीं मिलता, तो उसके केस में वो 80 जीजी के अंदर अगर वो रेंट पे करते हैं तो अप टू 5000 पर मंथ रिडक्शन ले सकते हैं। 80 क्यूक्यूबी में अगर आप ऑथर हैं, आपने किताबें लिखी हैं, उसकी रॉयल्टी इनकम आपको आ रही है, तो अप टू 3 लाख की रिडक्शन आपको मिल जाएगी। 80 आरआरबी में आपने कोई पेटेंट जो है वो अपने नाम पे करवाया, आप पेटेंटी हैं तो आपको उसकी रॉयल्टी कोई मिल रही है तो उसकी भी 3 लाख तक की रिडक्शन मिल सकती है आपको। 80 टीटीए के अंदर बताया गया आपको सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट आ रहा है, सेविंग अकाउंट का जो इंटरेस्ट आ रहा है आपका, उसकी 10,000 सालाना की आपको रिडक्शन मिल सकती है। देखिए जो सीनियर सिटीजन हैं उनको 80 टीटीए के अंदर नहीं बल्कि 80 टीटीबी के अंदर रिडक्शन मिलती है। 80 टीटीबी का स्कोप ज्यादा है, इसके अंदर सेविंग के अलावा बाकी सभी डिपॉजिट्स भी कवर्ड हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट भी कवर्ड है। सीनियर सिटीजन का 50,000 तक का जो इंटरेस्ट है उस पे आपको रिडक्शन यहाँ पे मिल जाती है। इसके बाद है 80U। 80U के अंदर जैसे 80U आपका 80DD के जैसा ही है, 80DD में आपके डिपेंडेंट डिसेबल्ड थे, 80U के अंदर आप खुद ही डिसेबल्ड हैं, तो अगेन यहाँ पे भी 75,000 या फिर 1,25,000 तक की रिडक्शन आप ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ सर्टन इनकम्स के अगेंस्ट भी आपको रिडक्शन मिलती है। 80IA, IAB, IB, IC, IAC, IBA, IC, ID और IE के अंदर, तो इसे भी आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं due dates under the income tax law. सबसे पहले है पेमेंट ऑफ एडवांस टैक्स। तो my dear friends, जो भी हम इनकम कमा रहे हैं अगले साल उसकी रिटर्न भरनी है, बट उसका टैक्स सरकार कहती है साथ साथ हमें देते रहो, एंड में इकट्ठा मत दो, साथ साथ देते रहो। एडवांस टैक्स आपको जमा करवाना है। अगर आपका टैक्स दस हजार रुपए से ज्यादा बनता है तो आपको उसे एडवांस में ही जमा करवाना पड़ता है इंस्टॉलमेंट्स के अंदर। इंस्टॉलमेंट्स हमारे पास चार हैं। पहली इंस्टॉलमेंट हमारी पंद्रह जून को ड्यू होती है, जितना भी हमारा टैक्स बन रहा है उसका पंद्रह परसेंट हमें पंद्रह जून तक जमा करवाना है। दूसरी है पंद्रह सितंबर की इंस्टॉलमेंट, जितना भी हमारा टैक्स बनता है उसका पैंतालीस परसेंट हमें यहां तक जमा करवाना है। पंद्रह दिसंबर तक हमें अपने टैक्स का पचहत्तर परसेंट जमा करवाना है और पंद्रह मार्च तक हमें अपना पूरा जो है टैक्स यहाँ पे जमा करवा देना है। देखिए यहाँ पे बताया गया कि जो भी टैक्स आप इकतीस मार्च से पहले जमा करवा रहे हैं उसे एडवांस टैक्स ही माना जाता है। और अगर मान लीजिए आपकी कोई कैपिटल गेन हो गई, कोई लॉटरी निकल गई, तो उस केस में आप क्या करेंगे? उसे तो आप पहले एंटिसिपेट नहीं कर सकते ना, उसे तो आप जब भी वो इनकम एक्चुअल में अराइज होगी तभी आपको उसके बारे में पता चलेगा। तो ऐसी इनकम का जो भी टैक्स है वो आप अगली इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं, जो भी अगली इंस्टॉलमेंट आ रही है उसमें आप पे कर सकते हैं।
और साथ ही साथ कुछ हमारे ऐसे असेसी होंगे जो कि प्रिजम्पटिव टैक्सेशन रिजीम को फॉलो कर रहे हैं, यानी कि 44 एडी, 44 एडी ए के अंदर वो टैक्स दे रहे हैं। तो हमारी सरकार ने कहा कि अगर आप ज्यादा किताबें नहीं रखना चाहते, ज्यादा झंझट में नहीं पड़ना चाहते, ऑडिट नहीं कराना चाहते, तो 2 करोड़ तक आप क्या कर सकते हैं, 2 करोड़ तक आपकी अगर सेल है, टर्नओवर है, तो उसका 8% आपकी इनकम मान ली जाएगी और उस पर आप टैक्स दे दीजिए। अगर आप प्रोफेशनल हैं तो 44 एडी के अंदर आप अपनी प्रोफेशनल रिसीट्स का 50% इनकम मान लीजिए और उस पर टैक्स दे दीजिए। तो इन्हें भी सारा टैक्स जो है 15 मार्च से पहले पहले जमा करवाना है। देखिए, जो भी हम टैक्स पे करते हैं, सेल्फ असेसमेंट टैक्स और एडवांस टैक्स, इसका चालान नंबर 280 हमारा होता है। चालान नंबर 280 में ये टैक्स हमारे जमा होते हैं। इसके अलावा हमारे पास ड्यू डेट है रिटर्न ऑफ इनकम की, जो भी हमारी इनकम की रिटर्न है सेक्शन 139 के अंदर हमें फाइल करनी होती है और वो भी ड्यू डेट से पहले पहले फाइल करनी होती है। तो ड्यू डेट क्या है, अगर आप तो कंपनी असेसी हैं या फिर आप कंपनी के अलावा कोई असेसी हैं जिसके अकाउंट्स का ऑडिट होना है Income Tax लॉ में, या फिर ऐसी फर्म के आप पार्टनर हैं जिस फर्म का ऑडिट होना है, तो आपकी ड्यू डेट रहती है thirty September of the assessment year. Any other case में आपकी ड्यू डेट बन जाती है 31 जुलाई। बट क्योंकि कोविड नाइनटीन चल रहा है और इसीलिए हमारी गवर्नमेंट ने इस साल की डेट्स को एक्सटेंड कर दिया है और अभी असेसमेंट ईयर 2021 की जो डेट्स हैं उन्हें एक्सटेंड करके थर्टीएथ नवंबर 2020 कर दिया गया है। देखिए, रिटर्न टाइमली फाइल करना इसलिए जरूरी है क्योंकि जो भी अगर आपके कोई लॉसेज हैं, आपने उन्हें कैरी फॉरवर्ड करना है, सेट ऑफ करना है, तो वो आप आसानी से कर सकेंगे। अगर आप रिटर्न टाइमली फाइल नहीं करते, लेट फाइल कर सकते हैं, उसे बिलेटेड रिटर्न बोला जाएगा। तो आप लेट भी रिटर्न फाइल कर सकते हैं but up to the end of the relevant assessment year तक। तो फाइनेंशियल ईयर 19-20 का असेसमेंट ईयर 2020-21 है, यानी कि 31 मार्च 2021 को खत्म होगा, तो इसकी रिटर्न आप मैक्सिमम 31 मार्च 2021 तक ही जमा करवा सकते हैं। आपने रिटर्न भर दी, उसके अंदर कुछ चेंजेस करने हैं, रिवाइज करना है रिटर्न को, तो वो भी आप कर सकते हैं, उसकी डेट भी आपकी 31 मार्च 2021 ही रहेगी। चलिए आगे है late fee for delayed filing of return. देखिए, अगर आप रिटर्न टाइमली फाइल नहीं करते तो सेक्शन 234F के अंदर आपके ऊपर लेट फी लग जाएगी। अगर आपने लेट फाइल करी बट 31 दिसंबर तक कर दी तो 5000 की लेट फी लगेगी। अगर आपने 31 दिसंबर के बाद फाइल करी तो 10000 की लेट फी लगेगी। अगर आपकी जो इनकम है 5 लाख रुपए को एक्सीड नहीं करती, 5 लाख तक की इनकम है, तो आपके ऊपर मैक्सिमम पेनल्टी 1000 की ही लग सकती है। अगर आपकी जो ग्रॉस टोटल इनकम है वो बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से भी कम है और फिर भी आप रिटर्न भर रहे हैं, तो उस केस में आपके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगाई जाएगी। तो ये भी आपके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थे।
तो माय डियर फ्रेंड्स, जो रिटर्न हमें फाइल करनी है वो रेलिवेंट आईटीआर फॉर्म सेलेक्ट करके उसमें भरनी है। तो क्या-क्या हमारे पास आईटीआर फॉर्म्स है उन्हें भी एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास है आईटीआर 1 सहज। देखिए ये जो फॉर्म है जनरली सैलरीड एम्प्लॉइज फाइल करते हैं जिनकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है कुछ थोड़ी बहुत और कुछ इंटरेस्ट वगैरह की इनकम है, और एग्रीकल्चर इनकम अप टू 5000 हो सकती है, तो आईटीआर 1 सहज फाइल कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आप कवर नहीं हो रहे आईटीआर 1 में तो आप आईटीआर 2 फाइल कर देंगे। अगर आपकी बिजनेस और प्रोफेशन की इनकम है तो आप आईटीआर 3 फाइल करेंगे। अगर आप प्रिजम्पटिव टैक्सेशन रिजीम को फॉलो करते हैं तो आप आईटीआर 4 सुगम फाइल करेंगे। इसके अलावा अगर आप जो है पार्टनरशिप फर्म है तो आप आईटीआर 4 में, आईटीआर 5 में अपनी रिटर्न फाइल करेंगे। अगर आप कंपनी है तो आईटीआर 6 में फाइल करेंगे। अगर आप कोई ट्रस्ट है, चैरिटेबल सोसाइटी है तो आईटीआर 7 में फाइल करेंगे। और रिटर्न फाइल करने के बाद देखिए आप रिटर्न फाइल करते हैं उसकी एक्नॉलेजमेंट निकल कर आती है, वो एक्नॉलेजमेंट जो निकल कर आती है वो आईटीआर वी फॉर्म के अंदर यहाँ पे निकल कर आती है। आपकी एक्नॉलेजमेंट आईटीआर वी के फॉर्म में निकल कर आती है, जो कि आपको वेरीफाई करनी होती है, आपको उस पर साइन करने होते हैं और उसे आपको बैंगलोर जो है भेजना पड़ता है। आज की डेट में उसे इलेक्ट्रॉनिकली भी वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए जी, तो माय डियर फ्रेंड्स आगे बात करते हैं क्लबिंग ऑफ इनकम से जुड़े हुए प्रोविजंस की। तो कई बार हमारी इनकम में किसी और की इनकम भी क्लब कर दी जाती है। कौन से केसेस में, आइए देखते हैं। तो पहला है transfer of income without transfer of assets. आपने एसेट ट्रांसफर नहीं किया, आपने एफडी करवा रखी है वो ट्रांसफर नहीं की, बट उसकी इनकम बैंक को कहा कि आप मेरे फ्रेंड को दे दिया करो, तो वो इनकम जो है मिलेगी आपके फ्रेंड को, बट टैक्स आपको ही देना पड़ेगा। रिवोकेबल ट्रांसफर ऑफ एसेट, आपने एसेट तो ट्रांसफर कर दिया बट आपके पास राइट टू रिवोक है, आप कभी भी वो एसेट अपने पास वापस ले सकते हो। तो ऐसे एसेट से जो इनकम जनरेट हुई वो भी आपके हाथ में ही टैक्सेबल होगी। इसके अलावा आपकी किसी, मान लीजिए कोई कंसर्न है उसके अंदर आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है, यानी कि 20% से ज्यादा शेयर आपके पास है उसके अंदर, और उस कंसर्न से आपकी स्पाउस को, आपकी मान लीजिए वाइफ को या फिर हस्बैंड को सैलरी वगैरह कुछ मिल रहा है, तो वो सैलरी वगैरह जो उसे मिल रहा है वो भी आपके हाथों में ही क्लब कर दिया जाएगा। बट अगर वो सैलरी जो है उसे मिल रहा है बिकॉज ऑफ टेक्निकल और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, तो क्लबिंग नहीं की जाएगी। अगर आपने कोई एसेट जो है अपनी स्पाउस को ट्रांसफर कर दिया बिना एडिक्वेट कंसिडरेशन के, तो भी उस उस एसेट की जो भी इनकम है वो आपके हाथों में ही क्लब की जाएगी, एक्सेप्ट अगर आप दोनों सेपरेट हो रहे हैं तो उस केस में अगर आपका एग्रीमेंट टू लिव अपार्ट हो रहा है तो उस केस में आपकी क्लबिंग नहीं होगी। या फिर आपकी वाइफ को जो आप पैसे दिया करते थे, पॉकेट मनी दिया करते थे, जिसे पिन मनी बोलते हैं, उस पैसे में से जो घर के खर्चे के लिए पैसे देते थे उसमें से बचा बचा के उसने कुछ खरीदा, तो उसकी क्लबिंग यहाँ पे नहीं होगी।
Income from asset transfer to son's wife, आपने अपनी वाइफ को नहीं किया, सन की वाइफ को कर दिया, तो अगेन उस केस में भी क्लबिंग यहाँ पे हो जाएगी। Income of a minor child, आपके माइनर चाइल्ड की इनकम है यहाँ पे, तो उसके अंदर भी आपकी क्लबिंग होगी, एक्सेप्ट अगर आपका जो चाइल्ड है वो डिसेबल्ड है एटीयू के अंदर, या फिर मैनुअल वर्क से इनकम कमा रहा है, या फिर स्पेशल टैलेंट है उसके अंदर, कोई चाइल्ड आर्टिस्ट है और उसकी इनकम उसे मिल रही है, तो उस केसेस में क्लबिंग नहीं होगी। बाकी केसेस में आपके माइनर चाइल्ड की इनकम भी आपकी इनकम में जोड़ ली जाएगी। सर किसमें जुड़ेगी, फादर में या मदर में? जिसकी इनकम क्लबिंग से पहले ज्यादा है उसमें जोड़ ली जाएगी। कहा गया कि अगर यहाँ पे उनकी मैरिज जो है सबसिस्ट नहीं करती, हमारी मैरिज जो है टूट चुकी है, तो उस केसेस में जो भी पेरेंट उसे मेंटेन कर रहा है उसके अंदर हमारी इनकम जो है क्लब कर दी जाएगी, उसकी इनकम में इनकम क्लब कर दी जाएगी। चलिए इसके बाद बात करते हैं carry forward and set off of losses की। देखिए माय डियर फ्रेंड्स, हम निकलते तो इनकम कमाने हैं, बट कई बार लॉसेज हो जाते हैं, उन लॉसेज को आप अपने इनकम से सेट ऑफ कर सकते हैं। जैसे हाउस प्रॉपर्टी में लॉस हुआ, उसकी इनकम से सेट ऑफ कर लो, दूसरे हेड की इनकम से सेट ऑफ कर लो, बट दो लाख से ज्यादा सेट ऑफ नहीं कर सकते दूसरे हेड से। बिजनेस प्रोफेशन का लॉस है तो आप बिजनेस प्रोफेशन से या फिर किसी और हेड से कर लो सेट ऑफ, सैलरी से नहीं कर सकते। स्पेकुलेशन बिजनेस का लॉस है तो केवल स्पेकुलेशन इनकम से ही कर सकते हो। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन लॉस है आपका तो short term capital gain, long term capital gain दोनों से सेट ऑफ कर सकते हो, but long term capital loss को केवल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से ही सेट ऑफ कर सकते हो। हॉर्स रेसेस की मेंटेनेंस की एक्टिविटी का आपका लॉस है तो केवल उसी एक्टिविटी से ही उसे आप सेट ऑफ कर सकते हो। अगर आप लॉस को पूरी तरीके से सेट ऑफ नहीं कर पाए तो आप उसे अगले साल कैरी फॉरवर्ड कर लोगे और उसी हेड की इनकम से सेट ऑफ कर लोगे। तो जैसे माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपका हाउस प्रॉपर्टी का लॉस है तो आप उसे अगले आठ सालों में हाउस प्रॉपर्टी की इनकम से सेट ऑफ कर सकते हो। ऐसे ही बिजनेस प्रोफेशन के केस में, स्पेकुलेशन के केस में केवल चार साल तक कर सकते हो। शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस है अगर आपका तो आठ सालों तक शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन या लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से कर सकते हो। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस को आठ साल तक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से कर सकते हो। तो ये प्रोविजन यहाँ पे आपके लिए बनाए गए हैं। अनअब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है अगर आपकी, तो उसे आप इनडेफिनेटली कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, किसी भी हेड से सेट ऑफ कर सकते हो एक्सेप्ट सैलरी। चलिए तो आगे बात करते हैं टीडीएस की, टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स। तो जैसा आपको पहले बताया था कि अगर आप कोई पेमेंट कर रहे हैं अपने बिजनेस से जुड़ी हुई, तो आपको उस पर टीडीएस भी काटना है, तभी आपको वो खर्चा अलाउ होगा। तो जैसे एम्प्लॉइज को पेमेंट कर रहे हैं तो उस पर टीडीएस काटेंगे as per their slab rate. अगर इंटरेस्ट दे रहे हैं सिक्योरिटी पे या फिर बैंक कोई और इंटरेस्ट की पेमेंट कर रहा है तो फिर टीडीएस काटना है। अब यहाँ पे हमें कुछ कट ऑफ अमाउंट दे रखे हैं, यानी कि किस अमाउंट से ऊपर टीडीएस काटना है और रेट ऑफ टीडीएस यहाँ पे हमें दे रखे हैं। तो इनको सिंपली माय डियर फ्रेंड्स आपने याद करना है कि कब आपका टीडीएस हमें काटना है, कितनी कट ऑफ अमाउंट से ऊपर की पेमेंट हो तो टीडीएस कटेगा और क्या रेट ऑफ टीडीएस यहाँ पे रहने वाला है। जैसे 194 सी के अंदर अगर आप कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट कर रहे हैं और अगर सिंगल ट्रांजैक्शन तीस हजार तक है तो टीडीएस नहीं काटना। पूरे साल में एक लाख तक ट्रांजैक्शन है तो टीडीएस नहीं काटना। अगर ज्यादा है तो टीडीएस कटेगा। किस रेट पे कटेगा? अगर इंडिविजुअल एचयूएफ को पेमेंट कर रहे हो तो एक परसेंट पे कटेगा, किसी और को पेमेंट कर रहे हो तो दो परसेंट पे कटेगा, फर्म या कंपनी के केस में दो परसेंट पे कटेगा। ऐसे ही इंश्योरेंस कमीशन के केस में। और इसके बाद नॉन रेजिडेंट स्पोर्ट्समैन को पेमेंट कर रहे हो फिर टीडीएस कटेगा, कमीशन है आपका उस पर कटेगा, रेंट है आपका, रेंट की पेमेंट कर रहे हो दो लाख चालीस हजार रुपए से ज्यादा तो भी कटेगा, प्लांट एंड मशीनरी पे दो परसेंट है, लैंड और बिल्डिंग पे दस परसेंट है। इसके अलावा आपकी कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी आपने, उसके ऊपर भी अगर पचास लाख से ज्यादा का अमाउंट आपको मिला एक परसेंट टीडीएस कटेगा। आप रेंट पे कर रहे हैं पचास हजार रुपए महीने से ज्यादा, पांच परसेंट टीडीएस आपको काटना है। डायरेक्टर को कोई प्रोफेशनल फीस मिली, टेक्निकल फीस मिली, या फिर आपको मान लीजिए कोई प्रोफेशनल कैपेसिटी में कुछ फीस मिल रही है तो तीस हजार से ऊपर की पेमेंट है तो दस परसेंट टीडीएस कटेगा। इसके अलावा आप बैंक से कैश विड्रॉल भी कर लेते हैं एक करोड़ से रुपए से ज्यादा का, तो बैंक भी दो परसेंट टीडीएस काटेगा। नॉन रेजिडेंट अगर कोई टैक्स पेयर है, नॉन रेजिडेंट अगर कोई पर्सन है, आपको उसका भी टीडीएस काटना है, उसको कोई पेमेंट कर रहे हैं उसका भी टीडीएस काटना है as per the rate in force. और अगर सामने वाला पैन फर्निश नहीं करता तो उसका रेट जो है यहाँ पे बीस परसेंट हो जाता है, बीस परसेंट टीडीएस कटता है अगर सामने वाले ने अपना पैन नंबर नहीं दिया। चलिए यहाँ पे हमारे टीडीएस फॉर्म्स और ड्यू डेट है। देखिए आपको टीडीएस की रिटर्न भरनी है तो कौन से फॉर्म में आपको भरनी है, सैलरी है, अदर देन सैलरी है, नॉन रेजिडेंट है, टीसीएस है, ये सब चीजें आपके लिए यहाँ पे लिखी हैं और उनकी ड्यू डेट भी आपके लिए यहाँ पे लिख दी है। जो भी आपने टीडीएस काटा उसे अगले महीने के सात तारीख तक आपको जमा करवाना होता है। मार्च का टीडीएस आप तीस अप्रैल तक जमा करवा देते हैं। टीडीएस का जो चालान है वो होता है टू एटी वन और जो आपने टीडीएस काटा उसका आप सर्टिफिकेट भी देते हैं। जैसे आप अपने एम्प्लॉय को सैलरी के लिए फॉर्म सिक्सटीन देते हैं, फॉर्म सिक्सटीन ए बी सी, ये भी हमारे पास फॉर्म्स अवेलेबल हैं डिफरेंट केसेस के लिए, तो ये भी आप एक बार देख सकते हैं। चलिए इसके बाद है assessment under the income tax law. तो पहली तो है सेल्फ असेसमेंट। देखिए हम अपनी इनकम खुद कंप्यूट करते हैं, टैक्स लायबिलिटी खुद निकालते हैं और अपने रिटर्न खुद से जमा करवाते हैं। This is self assessment. अगर मान लीजिए हमारा Income Tax ऑफिसर जो है हमारी असेसमेंट से सेटिस्फाई नहीं है तो वो हमारी स्क्रूटिनी भी कर सकता है, उसे बोलेंगे स्क्रूटिनी या फिर रेगुलर असेसमेंट। उसके अंदर हमारी पूरी डिटेल में वो चेकिंग करेगा इनकम की, बुक्स की। अगर मान लीजिए उसे हमारी रिटर्न पसंद नहीं आ रही, हम उसे डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हैं, बुक्स दिखा रहे हैं, उनसे वो सहमत नहीं है, या फिर हम उसे दिखाई नहीं रहे कुछ, तो वो अपनी बेस्ट जजमेंट के हिसाब से हमारी असेसमेंट कर देगा सेक्शन 144 के अंदर। अगर हमारी कोई इनकम छूट गई, उसकी असेसमेंट नहीं हुई, तो उसे भी असेसिंग ऑफिसर उस पर भी टैक्स लगा सकता है सेक्शन 147 के अंदर, उसकी असेसमेंट कर सकता है। और रेड के केस में सेक्शन 153 के अंदर असेसमेंट होती है और उसके अंदर रेड से पिछले छह सालों की दोबारा से असेसमेंट जो है की जाती है।
चलिए इसके बाद हमारे पास है कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग, जिसके अंदर मेनली हमारे पास तीन कंसेप्ट है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला है टैक्स प्लानिंग। देखिए टैक्स प्लानिंग का मतलब है कि आप अपने टैक्स को ऐसे प्लान करें कि आपकी टैक्स लायबिलिटी कम हो जाए। आप जो भी रिडक्शन, एग्जम्पशन, अलाउंसेस का बेनिफिट ले सकते हैं उनका पूरा बेनिफिट उठाएँ। टैक्स इवेशन का मतलब है कि आप गलत तरीके से, इलीगल तरीके से अपना टैक्स बचा लें, आप अपनी इनकम जानबूझ के काम शो कर दें, आपने इन्वेस्टमेंट नहीं की फिर भी आप उसे अपनी रिडक्शन में क्लेम कर लें, तो अगर आप ऐसा कुछ गलत कर रहे हैं तो वो इवेजन होगा। टैक्स अवॉइडेंस इनके कहीं बीच में आता है। देखिए टैक्स अवॉइडेंस का मतलब है कि Income Tax कानून के अंदर जो भी लूप होल्स रह गए हैं, जो भी लूप होल्स रह गए हैं, आप उनका गलत बेनिफिट उठाते हैं। देखिए आप लॉ के अंदर तो रह रहे हैं, लीगल फ्रेमवर्क को तो कंप्लाई कर रहे हैं, बट आप लोग लॉ की जो इंटेंशन है, जो कानून की इंटेंशन है, उसे डिफीट कर देते हैं और अपनी टैक्स लायबिलिटी को रिड्यूस कर देते हैं। चलिए इसके बाद इंटरनेशनल टैक्सेशन को भी ब्रीफली देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक तो हमारे पास टॉपिक है डबल टैक्सेशन का। तो कई बार क्या होता है कि आप रेजिडेंट हैं इंडिया में और आपकी सोर्स ऑफ इनकम है अमेरिका में, यूएसए में, और आपको इन दोनों कंट्रीज में उस पर टैक्स देना पड़ जाता है। तो ये तो हो गया डबल टैक्सेशन की दो जगह आपको टैक्स देना पड़ गया। अब अगर दो जगह आप उस इनकम पे टैक्स देंगे तो आपको तो बहुत सारा टैक्स देना पड़ जाएगा, आपकी इनकम बहुत कम हो जाएगी। तो उस डबल टैक्सेशन का आपको रिलीफ मिलना चाहिए। तो रिलीफ जो है उसका हमारे Income Tax लॉ के अंदर दो तरीके से मिल सकता है। एक है बायलैटरल रिलीफ सेक्शन 90 के अंदर, यानी कि अगर अमेरिका और इंडिया समझौता कर लें, एग्रीमेंट कर लें कि कैसे अगर किसी की इनकम डबली टैक्स हो रही है, इंडिया और अमेरिका दोनों में टैक्स हो रही है, कैसे उसको हमें रिलीफ प्रोवाइड करना है, ऐसा एग्रीमेंट कर लें, तो उस एग्रीमेंट के अंदर जो कंडीशंस होंगी, जो प्रोविजंस होंगी, उस कंटेक्स्ट में रिलीफ मिल जाएगा। अगर एग्रीमेंट नहीं है इंडिया का, अगर मान लीजिए अमेरिका के साथ एग्रीमेंट नहीं है, तो उस केस में यूनिलेटरल रिलीफ मिलता है सेक्शन 91 का। तो उस केस के अंदर हम क्या करेंगे, उस केस के अंदर हम ये देखेंगे कि इंडिया का टैक्स रेट और अमेरिका का टैक्स रेट, जिनमें से दोनों में से जो कम है उसका रिलीफ हमारे असेसी को दे देंगे। वहाँ का टैक्स और यहाँ का टैक्स जो कम है उसका रिलीफ जो है हम यहाँ पे असेसी को दे देंगे। तो उसे हम इस पॉइंट ऑफ व्यू से डबल टैक्सेशन से बचा लेंगे। आगे बात करते हैं ट्रांसफर प्राइसिंग की। तो ट्रांसफर प्राइसिंग क्या है? मान लीजिए आपकी कोई मल्टीनेशनल कंपनी है जिसका एक ऑफिस है सिंगापुर में और एक है हमारे इंडिया के अंदर।
तो अब उसे पता है कि सिंगापुर में तो टैक्स बहुत कम है और इंडिया में टैक्स बहुत ज्यादा है, तो क्या करती है वो अपनी इंडिया में खर्चे ज्यादा से ज्यादा दिखाने की कोशिश करती है और इनकम कम से कम दिखाती है। सिंगापुर में खर्चे कम डालती है और इनकम ज्यादा दिखाती है। तो जैसे माय डियर फ्रेंड्स सिंगापुर से इनकम अगर कोई सामान, इंडिया अगर कोई सामान भेजा जा रहा है तो वो सामान जो है ज्यादा दाम पे भेजा जाएगा ताकि इंडिया वाली जो फर्म है वो ज्यादा खर्चा उसे डाल सके, ज्यादा खर्चा उसका दिखा सके। इंडिया से सिंगापुर जो सामान भेजा जाएगा उसे कम अमाउंट पे भेजा जाएगा ताकि यहाँ पे कम खर्चा दिखाया जा सके। ऐसे जो ट्रांसफर्स हो रहे हैं उन ट्रांसफर के प्राइसेस को मैनिपुलेट करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें ओवरऑल कम टैक्स देना पड़े। तो इसीलिए हमने ट्रांसफर प्राइसिंग के प्रोविजन बनाए कि अगर ऐसे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, सेल से जुड़े हुए, सर्विस से जुड़े हुए, लोन से जुड़े हुए, या फिर कोई कॉस्ट ही एलोकेट हो रही है, तो ऐसे सभी ट्रांजैक्शंस हमारे आर्म्स लेंथ प्राइस पे, नॉर्मल प्राइस पे ही होने चाहिए, हमारे मैनिपुलेटेड प्राइस पे नहीं होने चाहिए। अगर सिंगापुर से जो इंडिया सामान आ रहा था वो रिलेटेड की बजाय किसी अनरिलेटेड एंटरप्राइज को आता, उसका क्या दाम लगाया जाता, वो हम यहाँ पे देखते, उसे आर्म्स लेंथ प्राइस का नाम दिया गया है। कहा गया कि आर्म्स लेंथ प्राइस और ट्रांसफर प्राइसिंग के जो प्रोविजंस हैं ये आपके तभी लगेंगे अगर इनको लगाने से आपकी इंडिया की इनकम बढ़ रही है। अगर मान लीजिए इनको लगाने से आपकी इनकम घट रही है या फिर आपका लॉस बढ़ रहा है तो हम इन प्रोविजन को नहीं लगाएंगे। तो सरकार ने कहा अगर आप अपनी इनकम को इस प्रोविजन के बाद बढ़ा रहे हैं तो, तो लगा लो, अगर प्रोविजन लगाने से इनकम घट रही है तो मत लगाओ, हमें टैक्स उससे कम मिलेगा। और साथ ही साथ कुछ आपकी डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस भी हैं, कुछ इंडिया के अंदर भी डोमेस्टिक ट्रांजैक्शंस हैं जो कि आपकी सेक्शन 80A और 80IA के अंदर कवर्ड है। उन केसेस के अंदर भी आपका कई बार ये ट्रांसफर प्राइसिंग का जो चैप्टर है वो अप्लाई हो जाता है। कब अप्लाई होगा? अगर आपकी एंटिटीज के बीच में जो ट्रांजैक्शंस हुए हैं ड्यूरिंग द ईयर 20 करोड़ से ज्यादा हुए हैं। तो यहाँ पे भी माय डियर फ्रेंड्स 80A 80IA में एग्जम्प्ट इनकम का चक्कर पड़ता है, डिडक्शंस का चक्कर पड़ता है, तो ज्यादा से ज्यादा डिडक्शंस लेने के लिए वहां उस फर्म में ज्यादा इनकम दिखाई जाती है जहां पे आपको डिडक्शन मिल रही है। तो इसीलिए यहाँ पे भी आर्म्स लेंथ प्राइस का होना जरूरी है, बट केवल बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शंस के केस में ही इसे यहाँ पे अप्लाई किया जाएगा। तो my dear friends transfer pricing के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट जो कंसेप्ट है वो है आर्म्स लेंथ प्राइस का। तो उसे निकालने के लिए डिफरेंट मेथड्स भी हमारे लॉ के अंदर बताए गए हैं, जैसे है CUP method, comparable uncontrolled price method, यानी कि अगर अनरिलेटेड पार्टी से ट्रांजैक्शन होती उसका क्या प्राइस होता।
रीसेल प्राइस मेथड, यानी कि जिस प्राइस पे आगे एंटिटी ने रीसेल किया उस प्राइस को देख सकते हैं। कॉस्ट प्लस मेथड, हमारी कॉस्ट के अंदर प्रॉफिट जोड़ के उसे देख सकते हैं। प्रॉफिट स्प्लिट या फिर ट्रांजैक्शनल नेट मार्जिन मेथड, हम अपने ट्रांजैक्शन का नेट मार्जिन भी यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर जो प्रॉफिट अराइज हो रहे हैं उन्हें भी स्प्लिट करके देख सकते हैं ऑन जेन्युइन बेसिस। ऐसा कुछ करके हम अपना आर्म्स लेंथ प्राइस यहाँ पे कंप्यूट कर सकते हैं। तो आर्म्स लेंथ प्राइस ही मेन बैकबोन है ट्रांसफर प्राइसिंग चैप्टर की। चलिए अब जल्दी से कुछ Previous year के सवाल भी देख लेते हैं यहाँ पे। तो पहला सवाल हमारे पास है, maximum amount of compensation received at the time of voluntary retirement under section ten ten C कितनी मिलती है? तो हमने देखा था कि 5 लाख तक की हमें कंपनसेशन मिल सकती है। Under the income tax act cess हमारा किस अमाउंट पे अप्लाई होता है? तो हमने देखा था इनकम टैक्स प्लस सरचार्ज पे सेस हमारा अप्लाई होता है। अगला सवाल है कि अगर आप ग्रोइंग और मैन्युफैक्चरिंग टी कर रहे हो तो एग्रीकल्चर इनकम का पोर्शन कितना होगा? ये भी देखा था कि 60% पोर्शन होगा। अगला सवाल है एटी क्यू क्यू बी के अंदर अगर आप ऑथर हैं और आपको बुक्स वगैरह की कुछ रॉयल्टी इनकम हो रही है तो उस केस में मैक्सिमम डिडक्शन आप कितनी ले सकते हैं? ये भी देखा था 3 लाख तक की ले सकते हैं। इसके अलावा इनकम टैक्स एक्ट के अंदर ब्लॉक ऑफ एसेट्स किसे बोला गया है? तो ये भी हमने देखा कि वो एसेट्स जिनका रेट ऑफ डिप्रिसिएशन एक है उन्हें यहाँ पे ब्लॉक ऑफ एसेट्स माना गया है। चलिए इसके बाद कुछ और सवाल है हमारे पास। तो अगला सवाल है कि एक्स हमारे एक प्राइवेट कंपनी का एम्प्लॉय है, उसकी सैलरी 70,000 पर मंथ है और डीए है 10,000 पर मंथ। उसे 2,000 पर मंथ एचआरए भी मिलता है और 2,500 पर मंथ वो रेंट भी पे करता है। एचआरए का एग्जेम्प्टेड पोर्शन कितना होगा? तो आसानी से निकाल सकते हैं। हमारे पास तीन लिमिट होती है। पहली होती है 40% या 50% ऑफ द सैलरी। अगर इस केस में 40% ले तो 70 प्लस 10 का 40% बन जाएगा यहाँ पर 32,000। दूसरी है एचआरए रिसीव्ड जो कि है 2000 और है rent paid minus 10% of the salary, यानी कि 2500 माइनस 32,000 का 10% 3200 जो कि तो नेगेटिव चला गया यानी कि जीरो हो गया। तो लीस्ट की डिडक्शन मिलती है तो यहाँ पे जीरो की यानी कि नील की डिडक्शन मिलेगी। अगला है सेक्शन 54 के अंदर बोला गया exemption shall not be allowed if the assessee on the date of transfer owns। तो हमने देखा था अगर एक से ज्यादा रेजिडेंशियल हाउस है तो आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी, यानी कि आंसर ऑप्शन 4 है। और इसके बाद है which of the following is not chargeable under the head income from business and profession. इनमें से कौन सा बिजनेस और प्रोफेशन में नहीं आएगा? तो माय डियर फ्रेंड्स हमने देखा था income from the business of activity of owning और मेंटेनिंग रिसोर्सेज आपका अदर सोर्सेज में आता है, तो ये इसका आंसर बन जाएगा। रिटर्न ऑफ इनकम कौन से सेक्शन में सबमिट होती है? तो ये देखा था 139(1 में होती है। 194 आईबी में टीडीएस जो है कब लगता है? अगर हमारा अमाउंट किसको एक्सीड करता हो, तो ये भी देखा था अगर आप 50,000 रुपए महीने से ज्यादा रेंट पे कर रहे हैं तो आपको 194 आईबी में टीडीएस काटना है।
तो thank you my dear friends for watching this video. उम्मीद करता हूं Income Tax से जुड़ी हुई काफी सारी बातें जो आज हमने आपके साथ डिस्कस की हैं वो आपको समझ में आई हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे जरूर से लाइक कर लेना, हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। आपकी कोई क्वेरी है तो आप मेल कर सकते हैं हमें, व्हाट्सएप या फिर कॉल भी कर सकते हैं। रेगुलर अपडेट्स के लिए फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। और my dear friends, free content के लिए आप हमारी फ्री लर्निंग ऐप जो है वो भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। Everstudy Classes के नाम से हमारी ऐप है, गूगल प्ले स्टोर से आप इसे फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you friends, bye bye and take care, all the best for the upcoming examination. Bye bye.